हेलो बच्चों।
हेलो एवरीवन, बेटा स्टार्ट कर रहे हैं आज क्लास 11th का second chapter that is biological classification. इसे हम डाइवर्सिटी यूनिट में एक बहुत इंपॉर्टेंट चैप्टर मानते हैं और ये बहुत सारे छोटे-छोटे चैप्टर बोलो या बहुत सारे छोटे-छोटे टॉपिक से मिलके बना हुआ है। बहुत इंपॉर्टेंट चैप्टर है, इसमें काफ़ी सारे कॉन्सेप्ट्स हैं बेटा जो आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। नॉर्मली स्टूडेंट्स इनको लर्न करने की कोशिश करते हैं कि सिंपल मगअप कर लें, रट लें, उससे ये होगा नहीं, क्योंकि ये आगे जाके फिर प्रॉब्लम क्रिएट करता है अगर आपका डाइवर्सिटी वाला पार्ट बेसिक फॉर्म में आपका तैयार नहीं हुआ। मीन्स याद होना एक डिफरेंट चीज है, पर बेसिक्स उसके ठीक होना मतलब बहुत ज़रूरी होता है, क्योंकि आपकी अगर कॉन्सेप्ट्स की क्लियरिटी आ जाती है इस टॉपिक को लेकर तो आप काफ़ी ज़्यादा इंप्रूव कर सकते हैं बाकी टॉपिक्स में, क्योंकि इसका पूरा इफेक्ट जो रहता है आपकी टोटल बायोलॉजी पर रहेगा। इसका, इस चैप्टर का तो जरूर रहता है, तो इसको हम, अ, मतलब डील करेंगे। एक चीज़ मैं आपको बता देता हूँ बेटा, इस चैप्टर के दौरान हम क्या करने वाले हैं, हम टॉपिक्स को इस तरीके से पढ़ेंगे कि जैसे एक सीक्वेंस फॉलो करेंगे। एक्चुअल में क्या होता है बेटा, पढ़ाई में अगर सीक्वेंस हो तो वो सीक्वेंस हेल्प करता है आपको चीज़ों को समझने में कि हमें ये पढ़ना है, इसके बाद ये आएगा और इसके बाद ये आएगा। दूसरी चीज़ हम क्या करेंगे बेटा, इसमें जो एक टॉपिक गिवन है जिसे हम कहते हैं kingdom of classification, 2 kingdom, 3 kingdom, 4 kingdom classification जो है, 5 किंगडम क्लासिफिकेशन है, उसको हम पढ़ेंगे लिविंग वर्ल्ड के साथ। हम लिविंग वर्ल्ड के साथ, अ, प्लांट किंगडम के स्टार्टिंग वाला पार्ट मैंने वो भी अभी छोड़ा हुआ है उसके साथ, उसको लिविंग वर्ल्ड में पढ़ेंगे हम, क्योंकि वो वहाँ रिलेट कर सकते हैं, क्योंकि उसको टैक्सोनॉमी से हम रिलेट कर पाएंगे तो उसको लिविंग वर्ल्ड से वहाँ पढ़ेंगे। ठीक है, तो हम जो स्टार्ट करेंगे टॉपिक वो मोनेरा से स्टार्ट करेंगे। तो जरा देख लेते हैं चैप्टर में क्या है और हमें क्या डिटेल पढ़नी है। मैं रिपीट करूंगा, मेक श्योर नोट्स बनाइए आप लोग साथ के साथ, और उसके बाद एनसीईआरटी पढ़िए, फिर नोट्स पढ़िए और फिर प्रीवियस ईयर के क्वेश्चंस बनाइए। दूसरी बात, कौन से क्वेश्चंस इंपॉर्टेंट है ये कैसे पता चलेगा, जो रिसेंट ईयर्स में आए। ठीक है, बहुत पुराना प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पीवाईक्यू जिसे कहते हैं, बहुत इंपॉर्टेंट नहीं होता है। ठीक है, अगर मैं कहता हूँ पीवाईक्यू क्या देते हैं, trend, and trend should be recent, है ना। बहुत पुराने चीज ट्रेंड नहीं होती, वो ऑब्सोलीट हो जाता है, पुराना हो जाता है। समझ आ गई बात? ठीक है, स्टार्ट करते हैं बेटा, अ, लेक्चर को। ठीक है, और, और फिर एक चीज और, हमने प्लांट फिजियोलॉजी के 4 चैप्टर्स कंप्लीट किए हैं। मिनरल न्यूट्रिशन को, अ, छोड़ने का मेन पर्पस अभी ये है क्योंकि ये सीबीएसई में अभी ऐसा डिलीट है ना, तो हम इसको करेंगे, हम छोड़ेंगे कुछ भी नहीं। इसके बाद हम मॉर्फोलॉजी पढ़ेंगे और उसके बाद हम लोग लिविंग वर्ल्ड या मिनरल न्यूट्रिशन पढ़ सकते हैं। सीक्वेंस मैंने आपको बता दिया। तो स्टार्ट करते हैं चैप्टर को। सबसे पहले हम पढ़ेंगे बेटा, अगर आपको देखो टॉपिक्स क्या हैं इस चैप्टर में, हमारे पास सबसे पहला टॉपिक है किंगडम ऑफ क्लासिफिकेशन। मैंने आपको बता दिया, इस टॉपिक को मैं डील करने वाला हूं आपके साथ कहां पर, लिविंग वर्ल्ड में। तो ये टॉपिक जो है हम लोग किस चैप्टर में डील करेंगे, लिविंग वर्ल्ड में डील करेंगे, है ना, वहां उस चैप्टर में पढ़ेंगे। तो इस चैप्टर में जो हम टॉपिक पढ़ेंगे बेटा वो बेसिकली क्या रहेगा, मोनेरा रहेगा, प्रोटिस्टा रहेगा, फंजाई रहेगा, virus, viroids, prions, lichen, mycorrhiza. ये छोटे-छोटे कुछ टॉपिक हैं। इसमें जो सबसे मतलब प्रॉपर जो बड़ा टॉपिक है दैट इज वायरस। क्लियर? दूसरी बात बेटा, दूसरी बात ध्यान से सुनना आप। हम लोग क्या करते हैं, जब फाइव किंगडम क्लासिफिकेशन करते हैं तो उसमें हमारे पास जो पांच किंगडम होती हैं, first kingdom is Monera, then Protista, fungi, एक प्लांटेई और एक एनिमिलिया। प्लांटेई और एनिमिलिया के लिए हमारे पास सेपरेट चैप्टर है। तो ये तीन किंगडम इस चैप्टर में पढ़ाई जाएगी और एक सीक्वेंस फॉलो करेंगे, वो आपको बता दिया जाएगा। तो हम लोग क्या टॉपिक पढ़ने वाले हैं आज? आज का हमारे पास टॉपिक रहने वाला है मोनेरा। इस किंगडम को डिस्कस करेंगे, इसकी डिटेल्स जानेंगे और प्लीज आप एनसीईआरटी के आसपास रहिए। यहाँ पर थोड़ा बाहर जाता है पर मैं रीजन बताऊंगा क्या बाहर जाएगा एनसीईआरटी से, एक रीजन के साथ, ऐसे नहीं, ठीक है। चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हमें मोनेरा को जब पढ़ना है या कोई भी टॉपिक पढ़ना है, ध्यान से सुनिए बेटा, मोनेरा के अलावा अगर मैं फंजाई भी पढ़ूंगा तो मैं एक सीक्वेंस फॉलो करूंगा। वो सीक्वेंस लो, जिस सीक्वेंस की मैं बात कर रहा था आपसे, मैं क्या सीक्वेंस फॉलो करने वाला हूं वो सीक्वेंस देखो। जब हम पढ़ेंगे किसी भी चीज को, सबसे पहले हम पढ़ेंगे वो कहां मिलता है, that is basically habitat. Means habitat क्या करेगी, बहुत सारे ऑर्गेनिज्म का न्यूट्रिशन रिलेट कर देती है। मतलब हैबिटाट एग्जैक्टली क्या करती है, बहुत सारे आ, आ, मतलब ऑर्गेनिज्म का न्यूट्रिशन भी रिलेट कर देती है। भाई वो सैप्रोफिटिक है तो वो डेड और डिकेइंग पे मिल रहा है, तो हैबिटाट क्या हो गया, dead and decaying organism. Nutrition क्या हो गया, सैप्रोफिटिक। तो हम क्या करते हैं, लोअर ऑर्गेनिज्म में उनके हैबिटाट को जानने की कोशिश जरूर करते हैं, ठीक है। नाउ स्ट्रक्चर, जब मैं स्ट्रक्चर की बात करता हूं बेटा, स्ट्रक्चर की बात करता हूं तो मैं क्या पढ़ता हूं, सुन लो ध्यान से। मैं पढ़ता हूं सेल का स्ट्रक्चर, फिर उसकी डिटेल पढ़ सकते हैं, फिर मान लो मल्टी सेलुलर ऑर्गेनिज्म है, देखो अगर मैं स्ट्रक्चर वाला कॉन्सेप्ट पूरे पांच किंगडम पे अप्लाई करूं तो मैं कैसे पढ़ूंगा। मान लो मुझे मोनेरा पढ़ना है तो मोनेरा की मैं शेप पढ़ूंगा, उसके सेल की डिटेल पढ़ूंगा, that is structure for Monera, similar for Protista. लेकिन अगर मैं multi cellular organism like Plantae की बात करता हूं तो उनमें तो बहुत सारे सेल्स हैं, तो जब बहुत सारे सेल्स हैं वहां पर तो मुझे क्या करना पड़ेगा, मुझे एक तो इनके अंदर टिश्यू बना के नहीं बना ये वाली चीज पढ़नी है, मतलब मुझे उनके इंटरनल स्ट्रक्चर की डिटेल पढ़नी है विच इज कॉल्ड एनाटॉमी, और फिर उसके एक्सटर्नल स्ट्रक्चर की डिटेल पढ़नी है विच इज कॉल्ड मॉर्फोलॉजी। तो प्लांटेई में आप पढ़ोगे इस तरीके से, ठीक है। और, और इसको आगे लेकर जाते हैं, फिर क्या करेंगे देखो, तो इसका मतलब सेकंड टॉपिक हम लोग स्ट्रक्चर पढ़ेंगे। मोनेरा और प्रोटिस्टा के लिए स्ट्रक्चर का मेन मीनिंग है उनके सेल की डिटेल। क्लियर हो गई बात? देखो एक सीक्वेंस है बेटा पढ़ाई में, ठीक है। सबसे पहले habitat, then we go for structure, third topic is nutrition.
जो थर्ड टॉपिक हम लोग डिस्कस करेंगे that is nutrition. हम लोग मोनेरा का क्या पढ़ने वाले हैं बेटा? न्यूट्रिशन पढ़ने वाले हैं ना। न्यूट्रिशन, न्यूट्रिशन बहुत इंपॉर्टेंट होता है क्योंकि हम ये समझते हैं कि प्लांट किंगडम में तो एक ही टाइप का न्यूट्रिशन है, इसलिए उसके लिए उतना इंपॉर्टेंट नहीं है। बट जो लोअर ऑर्गेनिज्म थे, लोअर ऑर्गेनिज्म किन्हें बोलते हैं? जैसे कि बैक्टीरिया हो गया, प्रोटिस्टा हो गया, ये चीज समझ आ रहा है। इनमें हमारे पास न्यूट्रिशन का कॉन्सेप्ट बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है। तो हम पढ़ेंगे ऑटोट्रॉफिक है, हेट्रोट्रॉफिक है, ये सारी चीजें जानेंगे। फिर हम पढ़ेंगे बेटा रिप्रोडक्शन, ठीक है। अब रिप्रोडक्शन का टॉपिक जो है वो सारे ग्रुप में आप देखोगे, प्लांट किंगडम में भी हम रिप्रोडक्शन पढ़ रहे थे, ये चीज समझ आ रही है। इसका मतलब ये है कि रिप्रोडक्शन एक बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है, क्लियर। तो रिप्रोडक्शन पढ़ेंगे और फाइनली हमें क्या पढ़ना होता है, सिग्निफिकेंस। अब यहां पर एक, एक, एक कैच ये है बेटा, कैच ये है कि आपकी बुक ऐसे डिजाइन है, डाइवर्सिटी वाला जो यूनिट है पूरा, उसमें लिविंग वर्ल्ड में उसने बेसिक क्लासिफिकेशन के तरीके बताए हैं। बायोलॉजिकल क्लासिफिकेशन में उसने तीन किंगडम पढ़ाई है, प्लांटेई पढ़ाया और एनिमिलिया पढ़ाया। प्लांटेई में उसने एंजियोस्पर्म नहीं पढ़ाया। एंजियोस्पर्म का जो बेसिकली स्ट्रक्चर वाला पार्ट है वो चैप्टर फिफ्थ है आपका मॉर्फोलॉजी, इंटरनल स्ट्रक्चर है एनाटॉमी वाला चैप्टर। किसकी बात कर रहा हूं? एंजियोस्पर्म की। और फिर एंजियोस्पर्म का रिप्रोडक्शन क्लास ट्वेल्थ के चैप्टर वन में है, तो सीक्वेंस वो यही फॉलो कर रहा है, ठीक है। अब उसने क्या किया बेटा, उसने क्या किया, एनिमल को भी पढ़ाया ऐसे ही, ठीक है, टिश्यू पढ़ा दिया उसके स्ट्रक्चर को लेके, ये बात भी हो गई। अब क्या हुआ बेटा, ध्यान से सुने, ध्यान सुने। अब क्या हुआ है कि बैक्टीरिया का, इन ऑर्गेनिजम्स का जो हमारे पास बेसिकली सिग्निफिकेंस है, थोड़ा बहुत तो इलेवेंथ में बताया है, ट्वेल्थ में एक ह्यूमन वेलफेयर करके यूनिट है, वहां पर माइक्रोब्स इन ह्यूमन वेलफेयर करके चैप्टर है। तो एक पूरी की पूरी पूरा चैप्टर है जहां पर उसने माइक्रोब्स का यूज बताया, सिग्निफिकेंस बताया। तो एक बेटा सीक्वेंस है बुक में कि भाई ये पढ़ा रहे हैं तो ये और पढ़ाना है। तो नॉर्मली हम लोग जो टॉपिक पढ़ेंगे मोनेरा, फंजाई, प्रोटिस्टा, उनमें क्या सीक्वेंस फॉलो करेंगे? First habitat, then we go for structure, nutrition, then reproduction और क्या पढ़ने वाले हैं, सिग्निफिकेंस। डन है, क्लियर, सही है? क्योंकि सीक्वेंस समझ आ जाएगा तो टॉपिक समझ आ जाएगा। क्लियर? ये बहुत आसान होता है टॉपिक समझना, अगर आपको समझ आ जाए ये पढ़ क्यों रहे हैं, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। क्लियर है? चलिए स्टार्ट कर रहे हैं हम लोग। सबसे पहले बात करते हैं बेटा हैबिटाट की, ठीक है। क्लियर? ध्यान से सुनेंगे। अगर मैं एक जनरल इंट्रोडक्शन बताता हूं मोनेरा का, तो हम क्या करते हैं बेटा, मोनेरा को रिप्रेजेंट करते हैं बैक्टीरिया से, ब्लू ग्रीन एल्गी जिसे आप साइनोबैक्टीरिया कहते हैं, माइकोप्लाज्मा एंड पीपीएलओ। ये मेरा स्टाइल ऑफ टीचिंग नहीं है कि मैं ऐसे मार्क कर दूं, ठीक है, मुझे खराब लगता है ये, ठीक है। तो मैं नॉर्मली क्या कह रहा हूँ, बच्चे कंफ्यूज रहते हैं मोनेरा और बैक्टीरिया से। एक्चुअल में मोनेरा के अंदर बैक्टीरिया मानते हैं हम लोग, हम ये मानते हैं कि मोनेरा के अंदर नॉर्मल बैक्टीरिया आता है, ठीक है, उसको हम क्लियर मतलब उसको हम कंसिडर करते हैं, पर मोनेरा को हम प्रोकैरियोटिक सेल मानते हैं, ये चीज आप ध्यान रखें, ठीक है, ये चीज आप ध्यान रख सकते हैं। आगे चलते हैं बेटा, हम लोग यहाँ पर क्या चीज याद रखने की है कि ये छोटे होते हैं और मल्टीप्लाई करते हैं ज्यादा fast as compare to eukaryotic cell. अब हम क्या डिस्कस करेंगे बेटा, सबसे पहले इनका हम हैबिटाट डिस्कस करना चाह रहे हैं। ध्यान से सुनो बेटा, सबसे पहले हम कह रहे हैं इसका हैबिटाट क्या है, ये कहाँ मिलते हैं भाई, ये सब जगह मिलते हैं। हम कहते हैं सब जगह। अब ये सब जगह क्या है, फाउंड एवरीवेयर। एवरीवेयर के लिए एनसीईआरटी फंजाई के लिए भी एक वर्ड यूज करती है, कॉस्मोपॉलिटन। कॉस्मोपॉलिटन का मतलब सब जगह मिलने वाला, है ना। जैसे एक वर्ड यूज करते हैं मेट्रोपॉलिटन सिटी में मिलने वाला, तो कॉस्मोपॉलिटन मतलब सब जगह मिल रहा है। अब ये सब जगह क्या है, हम कह रहे हैं भाई सॉइल में मिल रहा है, सब जगह में, एयर में मिल रहा है, और मेरे पास कहाँ मिल रहा है, पानी में भी मिल रहा है। तो ये तो हमने जब भी पढ़ना है किसी का नॉर्मल हैबिटाट पढ़ना है, लेकिन मेरे पास कुछ अनयूजुअल हैबिटाट भी तो होगा। तो अनयूजुअल हैबिटाट का क्या मतलब हुआ, जहां पर नॉर्मल लाइफ नहीं मिलती है। तो ये अनयूजुअल हैबिटाट में क्या हो गया बेटा हमारे पास, एक हो गया मेरे पास हॉट वाटर का स्प्रिंग करके है, जहां पे गर्म पानी है बहुत ज्यादा ना, होते हैं ना गर्म पानी के आ, मतलब सोर्सेज होते हैं, हॉट वाटर के सोर्सेज होते हैं, वहां मिल गया। मेरे पास ये गट में मिल गया, इंटेस्टाइन में भी मिल जाता है, ठीक है। कुछ तो आपने नाइन्थ क्लास में पढ़ा था हेलिकोबैक्टर पाइलोराई, वो स्टमक में एसिड में मिल रहा है, है ना, ये चीज भी पढ़ी थी आपने। उसके अलावा ये डेजर्ट में मिल जाते हैं, समझ रहे हैं, कोल्ड टेम्परेचर तक पे भी मिल जाते हैं, कुछ कोल्ड पर भी मिल जाते हैं। तो हमने यहाँ पर ये सीखा कि इनका कुछ अनयूजुअल हैबिटाट है। तो हम लोग जब हैबिटाट की बात करते हैं तो हम कहते हैं नॉर्मल हैबिटाट और अनयूजुअल हैबिटाट, इस पर डिस्कस करते हैं। आप देख सकते हो, है ना, देख सकते हो इस चीज को कि हम लोग बात कर रहे हैं सब जगह मिल रहे हैं, सॉइल में भी मिल रहा है मुझे, है ना। और अनयूजुअल में क्या है, जैसे hot spring, desert, deep oceans में प्रॉब्लम होती है प्रेशर की, मतलब वहां प्रेशर बहुत ज्यादा होता है, है ना। स्नो में हो गया तो, और बहुत सारे तो किसी ऑर्गेनिज्म में एज अ पैरासाइट भी मिलते हैं, गट में मिल जाते हैं हमारे, ठीक है। तो हम यहाँ समझ रहे हैं कि ये तो हमने नॉर्मल हैबिटाट की बात कर दी, सीखा क्या, मोनेरा जो है उनका हैबिटाट बहुत ज्यादा है, वो बहुत ज्यादा अलग अलग जगह पे मिल सकते हैं। उसका मेन रीजन है they are simple in structure. अगर सिंपल इन स्ट्रक्चर होगा तो कहीं ना कहीं से अपनी नीड पूरी कर लेगा, समझ रहे हैं। सिंप्लिसिटी जो होती है उसकी ज्यादा नीड नहीं होती है और इस वजह से वो कहीं भी रह सकता है। That is true for human also, है ना। चलो ध्यान से बात करते हैं, अगली बात करते हैं बेटा। अगला जो टॉपिक रहता है हमारे पास, हम साइज और शेप की बात करते हैं, ठीक है। ध्यान से सुने, हम लोग साइज और शेप की बात करते हैं। इसमें ध्यान से सुनना मैं जो आपको बता रहा हूँ बेटा, मोनेरा का जो नॉर्मल साइज होता है उसको हम एनसीईआरटी ने दो डाटा लिख रखा है, एक जगह एक से मतलब दो म्यू मीटर लिख रखा है, एक जगह आपका तीन से पांच लिख रखा है। तो हम नॉर्मली ऐसा रखते हैं कि ये दो से पांच।
म्यू मीटर का होता है, है ना। साइज नॉर्मली Monera का ये रहता है कि दो से पांच म्यू मीटर का होता है। मतलब म्यू मीटर क्या होती है, टेन की पावर माइनस सिक्स मीटर, ठीक है, क्लियर, वो चीज होता है। दूसरा आपने क्या याद रखना है, माइकोप्लाज्मा छोटा होता है। माइकोप्लाज्मा जो होता है आपका वो छोटा होता है, वो स्मॉल साइज का है, तो स्मॉलेस्ट बैक्टीरिया है। तो उसका जो साइज है मेरे पास, ध्यान से सुनेंगे, साइज इंपॉर्टेंट है, दैट इज 0.3 म्यू मीटर, ये एनसीईआरटी ने लिखा हुआ है ऐसे, है ना। इतना साइज होता है, छोटे साइज का होता है। अब मेरी बात सुने ध्यान से, हमने पढ़ना है स्ट्रक्चर, तो स्ट्रक्चर में सबसे पहले क्या पढ़ोगे, शेप, साइज, उसके बाद सेल की डिटेल जो प्योर आपको समझ आनी चाहिए, एनसीईआरटी से पढ़ेंगे। अब शेप देखो बेटा, शेप हम कैसी कैसी बनाते हैं, एक स्फेरिकल, उस स्फेरिकल शेप को हम क्या नाम देते हैं, कोकस। अब कोकस में भी देखो सिंगल कोकस हो सकता है, दो कोकस को कहेंगे डिप्लोकोकस, ऐसा दिखेगा, चेन बन जाएगी, chain is known as streptococcus, ऐसा। तो मेरे पास एक हो गई शेप स्फेरिकल जिसे हम कोकस कहते हैं। दूसरा शेप हमारे पास बेटा ये होती है रॉड शेप। इस रॉड शेप को हम क्या नाम देते हैं, बेसिलस। क्या नाम देंगे, बेसिलस नाम देंगे। आपके सामने है ये रहा diagram bacillus, this is bacillus, ठीक है, दिस इज बेसिलस, ठीक है। तीसरी शेप बेटा हमारे पास थर्ड शेप होती है कॉमा शेप, ठीक है, उसे हम कहते हैं विब्रियो। विब्रियो कैसा है, ऐसा कॉमा शेप का होता है। एंड फोर्थ इज स्पिरिलियम। तो ये चार शेप हैं हमारे पास मेन। अब इसमें क्या-क्या क्वेश्चन आता है, क्वेश्चन बता देता हूं आपको जो आ सकते हैं। सबसे पहला क्वेश्चन आएगा most common type of shape बताओ, तो आप कहेंगे बेसिलस। सबसे कॉमन टाइप की शेप कौन सी है, बेसिलस। एक ऐसी शेप जिसपे फ्लैजिला हो ही नहीं सकता, कोकस। समझ आ रहा है, एक ऐसी शेप जिसपे फ्लैजिला नहीं हो सकता उसे कोकस कहते हैं। कोकस की कई फॉर्म बनती है, देखो एक बनता है सारसीना, ये थ्री डी शेप होती है, मतलब काफी सारे लगे होते हैं और एक पूरा बंच ऑफ ग्रेप जैसा होता है, उसे स्टेफाइलोकोकस कहते हैं। तो कोकस में फॉर्म होती है, दो लगे होंगे डिप्लो, चेन, स्ट्रेप्टो, है ना, फिर पूरा थ्री डी स्ट्रक्चर की क्यूब की फॉर्म में लगा होंगे, तो that is, that is Sarcina and that is staphylococcus. Clear? तो आपको क्या क्या याद करना है कि किसमें फ्लैजिला नहीं हो सकता, coccus, most common shape is bacillus. ये दो क्वेश्चन नॉर्मली इसके बनते हैं, ठीक है। आगे चलते हैं, शेप के बाद next topic we are going to discuss basically structure. हम लोग क्या डिस्कस करने वाले हैं बेटा, ध्यान से सुनो, हम लोग डिस्कस करने वाले हैं स्ट्रक्चर। स्ट्रक्चर, ठीक है, तो हम किसका स्ट्रक्चर पढ़ेंगे भाई, सेल का स्ट्रक्चर पढ़ रहे हैं। अब सेल का स्ट्रक्चर तो चैप्टर सेकंड में दे नहीं रखा, सेल का स्ट्रक्चर चैप्टर सेकंड में तो है नहीं, फिर कहां से लें इसे? इसे लेते हैं चैप्टर नंबर 8 से, वहां से उठाते हैं। रीजन है बेटा, क्योंकि बिना स्ट्रक्चर पढ़े, देखो मैं आपको क्या बताऊंगा, मैं कहूंगा साइनोबैक्टीरिया में ये स्ट्रक्चर नहीं है, पर कम से कम आपको ये तो पता हो कि बैक्टीरिया में होता क्या है। अगर मैं आपको, आपको कहूँ कि साइनोबैक्टीरिया में हमारे पास मीजोसोम नहीं होते, आप कहेंगे बढ़िया, एकदम सही नहीं सर ने बहुत बढ़िया बात बता दी, हम याद कर लेते हैं, पर कम से कम ये तो समझो मीजोसोम होता क्या है, ठीक है। मैं आपको कहूँगा नॉस्टॉक में फ्लैजिला नहीं होता, फिर आप कहोगे यार ये तो सही बात है, नहीं होता, याद कर लेते हैं, सब याद थोड़ी होगा। तो पहले ये देख लो सेल में है क्या, फिर आप ये समझो कि क्या नहीं होता क्या होता है अलग अलग उसमें, ठीक है। तो सबसे पहले हम जानेंगे सेल के स्ट्रक्चर को। तो इसको हम कहां से डील करेंगे, दिस टॉपिक हम लोग कहां से ले रहे हैं, दिस टॉपिक हम ले रहे हैं सेल यूनिट ऑफ लाइफ से, और वहां से हम पढ़ रहे हैं topic structure of prokaryotic cell, वहां से इसको रिलेट करेंगे, है ना, structure of prokaryotic cell, clear. क्योंकि जब तक आपको प्रोकैरियोटिक सेल का स्ट्रक्चर नहीं आता होगा तब तक आप डिटेल समझ नहीं पाएंगे चीजों की, क्लियर। तो सबसे पहले हम लोग डील करने वाले हैं structure of prokaryotic cell, clear हो गई बात। चलिए स्टार्ट करते हैं प्रोकैरियोटिक सेल का स्ट्रक्चर। एक स्ट्रक्चर आपके सामने है, सबसे पहले इसमें क्या-क्या होता है उसको समझेंगे, ठीक है, एक एक डिटेल हमारे पास समझेंगे। तो we are starting with the structure part, ठीक है। अच्छा, जब भी कभी बेटा किसी सेल का स्ट्रक्चर पढ़ो ना, बाहर से अंदर की तरफ मूव करो, बढ़िया रहेगा, है ना। पढ़ने का एक तरीका होता है कि जब भी आप पढ़ो तो बाहर से अंदर की तरफ मूव करते हैं ताकि कुछ मिस ना हो ना, एक सीक्वेंस में जाते हैं। सबसे बाहर क्या होता है बेटा, ध्यान से सुनेंगे। सबसे बाहर हमारे पास एक लेयर होती है, उसे हम कहते हैं ग्लाइकोकैलिक्स। क्या बोलते हैं? ग्लाइकोकैलिक्स। एक लेयर ये होती है। उसके बाद एक और लेयर होती है जिसे हम सेल वॉल कहते हैं, that is second layer. And third layer हमारे पास एक और होगी, थर्ड लेयर उसके अंदर, दैट इज प्लाज्मा मेम्ब्रेन। तो टोटल मेरे पास, ध्यान से सुनेंगे, टोटल मेरे पास तीन प्रोटेक्टिव लेयर हैं, तीन प्रोटेक्टिव लेयर हैं। फर्स्ट इज सेल वॉल, देख लो सबसे बाहर सेल वॉल होगी, सॉरी सबसे बाहर ग्लाइकोकैलिक्स होगी। सेकंड नंबर पर क्या होगी हमारे पास, सेल वॉल। मान लो इसको मैं ग्लाइकोकैलिक्स कह दूं, दिस इज सेल वॉल, अंदर मेरे पास प्लाज्मा मेम्ब्रेन। तीन लेयर है, इन तीनों को मिला के हम कॉमन वर्ड यूज करते हैं सेल एनवेलप। समझ में आ रहा है मैंने क्या वर्ड यूज किया? मैंने कहा तीनों को मिला के मैं कॉमन वर्ड यूज करूंगा cell envelope. Cell envelope is basically 1 plus 2 plus 3, मतलब इनको glycocalyx, cell wall, plasma membrane. हम आउटर टू इनर मूव कर रहे हैं। यहां तक समझ आ गई? ये तीन स्ट्रक्चर हो गए, ठीक है। उसके अलावा बेटा हमारे पास सेल के सरफेस पर क्या होता है, फोर्थ स्ट्रक्चर इज बेसिकली पिलाई।
Fourth structure is pili, जो सरफेस पर होते हैं, हेयर जैसे। क्लियर? हेयर जैसे स्ट्रक्चर होते हैं। मैं एक बार इसको प्रॉपरली दिखा देता हूं आपको, पिलाई, ठीक है। उसके बाद बेटा हमारे पास क्या होते हैं, थोड़े से बड़े स्ट्रक्चर्स होते हैं, ऐसे इससे ज्यादा बड़े होते हैं। That is fifth structure known as fimbriae, that is fimbriae, ये फिफ्थ होगा। उसके बाद सिक्स्थ इज फ्लैजिला, है ना, फ्लैजिला। अगर आप एनसीईआरटी पढ़ोगे सेल वाले चैप्टर की, आपको एक वर्ड मिलेगा सरफेस स्ट्रक्चर। इन तीनों को मिला के कॉमन वर्ड यूज करते हैं सरफेस स्ट्रक्चर। तो सेल एनवलप और सरफेस स्ट्रक्चर, ठीक है, सेल एनवलप और सरफेस स्ट्रक्चर हमारे पास बहुत इंपॉर्टेंट हो गया, ठीक है। उसके बाद अंदर चले गए, अंदर गए और हमारे पास क्या हुआ, अंदर गए और हमारे पास क्या आ गया, प्लाज्मा मेम्ब्रेन ऐसे अंदर की तरफ फोल्ड है ऐसे, ठीक है, अंदर की तरफ ऐसे फोल्ड है, क्लियर, अंदर की तरफ फोल्ड है। तो उसे हम क्या बोलते हैं, उसे हम क्या बोलते हैं, उसे हम कहते हैं mesosome. That seventh is mesosome. That seventh is एक स्ट्रक्चर होता है, प्लाज्मा मेम्ब्रेन अंदर की तरफ फोल्ड होती है, उस स्ट्रक्चर को हम कहते हैं मीजोसोम। सेवन स्ट्रक्चर हो गया मीजोसोम, ठीक हो गई बात, ठीक है। अब आ जाओ एट्थ स्ट्रक्चर। हमारे पास एक डीएनए होता है, तो एट्थ को मैं कह दूं nucleoid. Eighth structure is nucleoid. Now nucleoid is basically main DNA. Now nine structure is, हमारे पास ऐसे सर्कुलर डीएनए होता है जिसे हम क्या बोलते हैं, प्लाज्मिड, जिसे हम क्या बोलते हैं बेटा, प्लाज्मिड, ठीक है। नाइन्थ को हमने प्लाज्मिड बोल दिया, ठीक। टेंथ स्ट्रक्चर क्या होगा बेटा, हमारे पास राइबोसोम्स भी होते हैं, क्योंकि अपनी प्रोटीन बनाएगा तो एक हमारे पास क्या होगा, राइबोसोम होगा, क्लियर। और राइबोसोम के अलावा कुछ ऐसे इनसॉल्युबल स्ट्रक्चर होते हैं स्टोरेज के लिए, जिनको हम नाम देते हैं इंक्लूजन बॉडीज, जिनको हम क्या नाम देते हैं, इंक्लूजन बॉडीज, है ना, जिनको हम नाम दे देते हैं बेटा इंक्लूजन बॉडी, अलग से लिख देते हैं यहाँ पे, इनको हम नाम देते हैं इनको इंक्लूजन बॉडी। ऐसे स्टोरेज स्ट्रक्चर होता है, उनको हम नाम देते हैं इंक्लूजन बॉडी, ठीक है, इंक्लूजन बॉडी। तो ये आपके कुछ मेन स्ट्रक्चर हैं जो प्रोकैरियोटिक सेल में है। मैं चाह रहा हूं एक डायग्राम के थ्रू आपको फिर से दिखा दूं, क्योंकि होता क्या है कई बार हमें इन चीजों की समझ नहीं बनती है। ध्यान से सुनना, एक एक चीज बता रहा हूं आपको। सबसे बाहर, ध्यान से सुनेंगे बेटा, सबसे बाहर एक लेयर होती है हमारे पास बैक्टीरिया में, जिसे आप ग्लाइकोकैलिक्स कहते हो। This is first layer. ध्यान से सुनना बेटा, एक एक चीज पढ़ेंगे इस पे। सबसे बाहर वाली लेयर का नाम क्या है, this is first layer, glycocalyx. फिर से देखते हैं एक एक स्ट्रक्चर को, ठीक है। सेकेंड लेयर जो प्रेजेंट है हमारे पास, जिसे हम क्या नाम दे रहे हैं, ध्यान से सुनेंगे बेटा, जिसे हम नाम दे रहे हैं cell wall. Now this is second layer, ये सेकेंड लेयर है जिसे आप बैक्टीरिया की, जिसे आप क्या नाम दे रहे हैं, सेल वॉल। ध्यान से सुनना क्योंकि एक एक चीज याद हो जाएगी साथ के साथ। सेकेंड इज हमारे पास cell wall, cell wall second है।
ठीक, इसके बाद बेटा हमारे पास जो थर्ड लेयर है, जो थर्ड लेयर है that is plasma membrane, that is plasma membrane. Plasma membrane कहीं कहीं पर ऐसे फोल्डिंग बनाती है ऐसे, ठीक है, ठीक, दिस इज प्लाज्मा मेम्ब्रेन। तो ये मेरे पास थर्ड लेयर हो गई, ठीक है, ये मेरे पास क्या हो गई, थर्ड लेयर हो गई, जिसको मैंने क्या नाम दे दिया, plasma membrane. Now this is cell membrane और प्लाज्मा मेम्ब्रेन। नीट में आया हुआ क्वेश्चन है, प्लाज्मा मेम्ब्रेन एक ऐसा स्ट्रक्चर होता है जो प्रोकैरियोटिक और यूकैरियोटिक में सिमिलर है, मतलब दोनों लिपिड का बना हुआ है। नाउ ये तीन स्ट्रक्चर मैंने यहाँ पे ड्रॉ कर दिया। अब देखो आगे चलते हैं। आगे मेरे पास बेटा आगे क्या ड्रॉ करेंगे हम लोग, इसके सरफेस पर इस तरीके से हमारे पास एक्सटेंशंस होती हैं, ऐसे इस तरीके से एक्सटेंशंस होती हैं, जिन्हें आप क्या नाम देते हो, पिलाई। ठीक है, थोड़ी बड़ी एक्सटेंशंस होती हैं जिन्हें आप क्या नाम देते हो, this is fourth, this is fifth, जिसे आप क्या नाम दे रहे हो, फिम्ब्रियाई। तो पिलाई और फिम्ब्रियाई में डिफरेंस देख लो। पिलाई जो है वो मेरे पास कैसा है, ध्यान से सुनो बेटा, पिलाई हमारे पास कैसा है, छोटा है, फिम्ब्रियाई बड़ा है, दैट इज फिम्ब्रियाई। इसके अलावा एक काफी बड़ा स्ट्रक्चर होता है जो प्लाज्मा मेम्ब्रेन से जस्ट आ रहा होता है यहां से अंदर से, दैट इज फ्लैजिला। इसको हम क्या कहते हैं, फ्लैजिला बोलते हैं। ठीक है, तो टोटल मेरे पास कितने स्ट्रक्चर हो गए बेटा, सिक्स। यहां तक समझ आ गया। अब देखो प्लाज्मा मेम्ब्रेन अंदर की तरफ फोल्ड है, इस सेवन स्ट्रक्चर को हम क्या बोलेंगे, मीजोसोम्स। क्या बोल रहे हैं, मीजोसोम्स बोल रहे हैं। क्लियर हो रहा है, इसको मीजोसोम बोल रहे हैं। तो प्लाज्मा मेम्ब्रेन अंदर की तरफ फोल्ड है, उसे मीजोसोम कह रहे हैं। ऐसा ही इनफोल्डिंग हमारे पास एक हो तो और होता है जिसमें पिगमेंट्स लगे रहते हैं, उन्हें चाहो तो आप क्रोमेटोफोर कह सकते हो, पर वो पिगमेंट लगे हुए रहते हैं, वो अलग होता है, साइनोबैक्टीरिया में मिलता है, सिर्फ पिगमेंट लगे रहते हैं। आगे सुनना ध्यान से। नेक्स्ट है बेटा, after that we have, we have, uh, this DNA, ऐसे एक सर्कुलर डीएनए अलग से। Now this DNA is known as plasmid. इसको आप क्या नाम दे सकते हो, प्लाज्मिड। प्लाज्मिड एक अलग से डीएनए हो। इसके अलावा बेटा मेरे पास और डीएनए है जो न्यूक्लियोइड है। Now this is known as nucleoid, इसको हमने न्यूक्लियोइड बोल दिया। यहां तक समझ आ रहा है, ये न्यूक्लियोइड है। अब न्यूक्लियोइड के बाद हमारे पास प्रोटीन बनाने के लिए राइबोसोम भी होते हैं। क्या होते हैं, ribosome. Ribosome to make protein. ठीक है, राइबोसोम बहुत छोटी ऑर्गेनल होती है, राइबोसोम टू मेक प्रोटीन। इसके अलावा बेटा कुछ स्टोरेज के लिए होता है। स्टोरेज का क्या मतलब होता है, एक्चुअल में क्या होता है, प्रोकैरियोट में मेम्ब्रेन बाउंड ऑर्गेनल नहीं है, तो स्टोरेज के लिए जो स्ट्रक्चर है उसे हम क्या बोलते हैं, इंक्लूजन बॉडीज। क्या बोलते हैं, इंक्लूजन बॉडीज। तो आपके सामने आ, फाइनल स्ट्रक्चर हमने बना लिया है बैक्टीरिया का। ये, ये स्ट्रक्चर है, आप एक एक स्ट्रक्चर देख सकते हैं। फर्स्ट इज, आ, हमारे पास ये Glycocalyx, second cell wall, third plasma membrane. Bacteria में भी सेल वॉल होती है पर सेलुलोज की नहीं होती। उसके बाद दिस इज फ्लैजिला, ठीक है। हमारे पास ये पिलाई है, हेयर लाइक है थोड़ा सा, है ना, इसको हम पढ़ेंगे एनसीईआरटी कहते हैं ब्रिसल शेप। ये फिम्ब्रियाई है। आपने कहां से पढ़ना है इसको? एनसीईआरटी से। फिर रिपीट कर रहा हूं, सेल वाले चैप्टर से प्रोकैरियोटिक सेल का स्ट्रक्चर पढ़ना है आपको, सारे स्ट्रक्चर मिलेंगे जो मैं बता रहा हूं आपको। फिर आपने क्या पढ़ना है यहाँ पर? आपने पढ़ा मीजोसोम क्या है, इनफोल्डिंग है, अंदर की तरफ प्लाज्मा मेम्ब्रेन फोल्ड है, वो है, क्लियर। उसके बाद हमने क्या पढ़ा? Nucleoid, plasmid, ribosome, inclusion body. इसके अलावा क्रोमेटोफोर और लिख सकता हूं मैं, जिसपे पिगमेंट लगे होंगे रहेंगे। तो ये मेन स्ट्रक्चर है जो प्रोकैरियोटिक सेल में होते हैं। इनमें से कुछ सब में होते हैं, कुछ पर्टिकुलर बैक्टीरिया में एब्सेंट हो सकते हैं, जैसे फ्लैजिला कोकस में नहीं होगा और साइनोबैक्टीरिया में नहीं होगा। ये सोचने वाली बात है, दिमाग में बैठाने वाली बात है, क्लियर। ठीक है, चलो अब आगे चलेंगे और एक एक स्ट्रक्चर की डिटेल देखनी है हमने, ठीक है। हमने एक एक चीज की क्या देखनी है, डिटेल देखनी है। अब आ जाओ जरा। सबसे पहले हम बात कर रहे हैं किसकी, हमने किसकी बात की बेटा? हमने बात की, अभी सेल बनाया था, तो हमने जब सेल बनाया था तो अभी जस्ट जो सेल ड्रॉ किया आप देख लो। सबसे पहले हमने किसकी बात करनी है, ये मान लो हमने सेल बनाया था, ठीक है, ये इस तरीके से सेल बनाया, दिस इज ग्लाइकोकैलिक्स। फिर हमने क्या करी थी, दिस इज सेल वॉल, और ये मेरे पास क्या था बेटा अंदर, प्लाज्मा मेम्ब्रेन। ये तीन लेयर जस्ट बनाई थी। तो हम इनके बारे में अब डिटेल पढ़ना चाह रहे हैं। तो this layer is known as, इसको हमने क्या बोला है बेटा, इसको हमने क्या बोला है, एक चीज समझे ध्यान से, इसको हमने नाम दिया है ग्लाइकोकैलिक्स। इसके बारे में पढ़ रहे हैं पहले। तो ग्लाइकोकैलिक्स क्या होता है बेटा, आउटर मोस्ट लेयर होती है, ठीक है, ये केमिकल की बनी होती है जो मॉडिफाइड कार्बोहाइड्रेट है, उसे हम नाम देते हैं म्यूकोपॉलीसेकेराइड। क्या नाम देते हैं? म्यूकोपॉलीसेकेराइड। इसको हम नाम देते हैं म्यूकोपॉलीसेकेराइड, ये नाम दे देते हैं बेटा, ठीक है, म्यूकोपॉलीसेकेराइड। ये केमिकल है जिसकी ग्लाइकोकैलिक्स बनी हुई है। अब ये जो ग्लाइकोकैलिक्स है ये दो टाइप की होती है, कुछ बैक्टीरिया में ये टफ होती है, कुछ बैक्टीरिया में ये क्या होती है बेटा, टफ होती है। टफ का मतलब थोड़ी हार्ड होती है, इसे कहते हैं कैप्सूल। इसे वहां पर क्या बोलते हैं, कैप्सूल। तो व्हाट इज कैप्सूल? कैप्सूल क्या है, थोड़ी सी टफ लेयर है। टफ का मतलब थोड़ी सी हार्ड है ये, तो ये टफ होगी बेटा थोड़ी सी, ठीक है, क्लियर। और ये क्या देता है, कैप्सूल प्रोवाइड करता है disease causing ability, provide pathogenicity, pathogenicity है ना। कैप्सूल टफ होता है और थिक होता है, मतलब ये आउटर लेयर में वेरिएशन होती है ग्लाइकोकैलिक्स में, ये टफ हो सकता है, थिक होता है, उसे हम कैप्सूल कहते हैं। तो पैथोजेनेसिटी क्या है, डिजीज कॉजिंग एबिलिटी। तो सबसे पहले हमने किसके बारे में जाना, ग्लाइकोकैलिक्स के बारे में। उसकी दो फॉर्म, एक कैप्सूल, दूसरी फॉर्म हमारे पास है बेटा, दूसरी फॉर्म है स्लाइम लेयर। दूसरी फॉर्म हमारे पास है स्लाइम लेयर। स्लाइम लेयर क्या होती है बेटा, लूज होती है, एनसीईआरटी कहती है लूज होती है।
लूज होती है, थोड़ा थिन भी हो सकती है, लूज होती है बेसिकली, ठीक है। स्लाइमी होती है, स्लाइमी मतलब चिपचिपी सी, एक्चुअल में प्रोटेक्ट करती है बैक्टीरिया को वाटर लॉस। हमेशा याद रखो, जब लाइफ पानी में हो या कहीं, देखो बैक्टीरिया जो होगा आपका ऐसे मीडियम में मिलेगा जहां पानी हो, क्योंकि होगा क्या, मान लो मॉइस्चर हो, क्योंकि ऐसे कहीं पर मिलेगा तो ग्रो करना बड़ा मुश्किल होगा, वहां से चीजें लेना बड़ा मुश्किल होगा, है ना। तो हम ये कहते हैं कि ऐसी चीजें जो मतलब ऐसे एक्वस एनवायरनमेंट में मिलना पसंद करेंगी या उनको अच्छा लगता है, उनके सरफेस पे चिपचिपी लेयर होनी चाहिए, दैट इज स्लाइमी लेयर होनी चाहिए ना, जिससे वो पानी को होल्ड कर सके। तो हम कह रहे हैं ठीक है, it prevent from desiccation, prevent from desiccation. Desiccation होता है पानी की कमी। तो आप एनसीईआरटी चेक करेंगे तो आपको मिलेगा स्लाइम लेयर और कैप्सूल दे रखा है, एक को टफ बता रखा है, एक को लूज बता रखा है। Now this is glycocalyx, a layer which is present outside cell wall, ठीक है। Now this second layer, this second layer is cell wall. अब ये सेकंड लेयर के बारे में पढ़ेंगे जिसे हम क्या बोल रहे हैं, सेल वॉल, ये हम जान रहे हैं। क्लियर? ये क्लियर है? हम कहां पढ़ रहे हैं? सबसे पहले glycocalyx, then we have cell wall and plasma membrane. तो जरा देख लेते हैं हम लोग क्या बात कर रहे हैं बेटा, हम क्या बात कर रहे हैं वो देख लेते हैं फटाफट से। जो हमने डिस्कस किया, ये हमने ग्लाइकोकैलिक्स बनाया था, ठीक है। ये हमने इसके अंदर क्या बनाया था, दिस वाज सेल वॉल, और उसके अंदर हमने प्लाज्मा मेम्ब्रेन बनाया था। तो इनकी डिटेल अभी हमने पढ़नी है, ठीक है, इनकी डिटेल पढ़नी है। ये हमने पढ़ लिया, सबसे बाहर वाला दिस वाज ग्लाइकोकैलिक्स, इसको हमने पढ़ चुके हैं, ठीक है, इसको हम पढ़ चुके हैं। अब हम इसके बारे में पढ़ रहे हैं, दैट इज सेल वॉल, इसके बारे में हम जान रहे हैं। क्लियर हो गई बात? कहां पढ़ रहे हो समझ लो, ध्यान से, ध्यान से सुनना बेटा। सेल वॉल एक पर्टिकुलर केमिकल की बनी है जिसका नाम पेप्टाइडोग्लाइकेन है। एनसीईआरटी ने लिखा था कि, अ, कार्बोहाइड्रेट है और साथ में हमारे पास पर्टिकुलर है तो, अ, मतलब अमीनो एसिड भी है, टेबल में लिखा हुआ है। तो पेप्टाइडोग्लाइकेन है ना, सेल वॉल एक पर्टिकुलर केमिकल की बनी हुई है जिसका नाम पेप्टाइडोग्लाइकेन है। ध्यान से सुने बेटा, बैक्टीरिया की जो सेल वॉल होती है वो सेलुलोज की नहीं होती, वो किसकी बनी होती है, पेप्टाइडोग्लाइकेन की। पेप्टाइडोग्लाइकेन क्या है, एक कार्बोहाइड्रेट है, है ना, एक कॉम्प्लेक्स कार्बोहाइड्रेट है और साथ में मेरे पास कुछ अमीनो एसिड आएंगे, मतलब मैं बोलूंगा कुछ अमीनो एसिड आएंगे, उनकी चेन आएगी। तो इसको मिला के हम क्या बोल रहे हैं, पेप्टाइडोग्लाइकेन। मतलब पेप्टाइड का मतलब अमीनो एसिड की चेन, ग्लाइकन वर्ड जो होता है एक्चुअल में पॉलीमर ऑफ ग्लूकोज या एक तरीके से पॉलीमर ऑफ मॉडिफाइड ग्लूकोज को ग्लाइकन कहते हैं। जैसे आपको मैं एग्जांपल देता हूं, हम एक वर्ड पढ़ेंगे सेल वाले चैप्टर में, मैनोज के पॉलीमर को मैनन कहते हैं। सेल में कहां पढ़ोगे, जहां आपकी मतलब सेल वॉल दे रखी है ना सेल चैप्टर में, इसी, इसी वाले चैप्टर में यूनिट ऑफ लाइफ में, तो आप ये पढ़ोगे, ठीक है। अब देखो जरा, now this is made up of peptidoglycan. मैं आपको दिखा देता हूं कैसे। देखो आप एक चीज को ऐसे समझो, इस बात को ध्यान से देखना।
Now this is structure. कैसा मैं स्ट्रक्चर बता देता हूं इसका थोड़ा सा, ताकि आपको याद रहे चीजें। स्ट्रक्चर देखो सेल वॉल का। मेरे पास एक स्ट्रक्चर ऐसा रिंग स्ट्रक्चर होता है, इस रिंग स्ट्रक्चर को मैं बीटा डी ग्लूकोज बोलता हूं। ध्यान से सुनना जो समझाऊंगा आपको। एक रिंग स्ट्रक्चर है, उसको मैंने बीटा डी ग्लूकोज बोल दिया, उसको मॉडिफाई किया। मॉडिफाई करके, मॉडिफाई करने का मतलब होता है उसको केमिकली कुछ चेंज किया उसमें, उसको मैंने कन्वर्ट किया एक कंपाउंड में जिसे नैग कहते हैं। What is NAG? N acetyl, आप बायोमोलिक्यूल पढ़ेंगे तो वहां पर यह नाम मिलेगा आपको, ग्लूकोसा अमीन। ये बना दिया हमने। फिर इस नैग को मॉडिफाई किया, ऐसी ही एक और शुगर बना दी जिसका नाम नैम है। मतलब हमने कहा कि आपके पास एक ग्लूकोज की फॉर्म है जिसे आप बीटा डी ग्लूकोज कह रहे हो, उसको मॉडिफाई करके आपने नैग बनाया, नैग को मॉडिफाई करके आपने नैम बनाया। Now NAM is N acetyl muramylic acid, muramylic acid, मतलब इसको आपने नैम बोल दिया। तो आपने करा क्या है, बीटा डी ग्लूकोज है, बीटा डी ग्लूकोज है, ध्यान से सुनोगे, एक ग्लूकोज की फॉर्म होती है, उसको मैं कुछ ग्रुप जोड़ दिया। बेसिकली हम कुछ ग्रुप जोड़ते हैं, आपको बता सकते हैं, पर अभी नहीं समझो तो ज्यादा अच्छा रहेगा। नैग कहते हैं उसे। फिर उसको मॉडिफाई करके हमने कन्वर्ट कर दिया नैम में। तो ये जो दो चीजें होती हैं नैग और नैम, ये ग्लूकोज से बनते हैं। इन, ये इनकी चेन हमारे पास बैक्टीरिया की सेल वॉल में होती है। तो हम क्या करते हैं, इस तरीके से नैग और नैम बना लेते हैं। Let's say this is NAG. ध्यान से सुने बेटा, मान लो इस ये जो है मेरे पास ये नैग है, ये चीज नैग है, ठीक है, ऐसी चीज नैग है। और मेरे पास ये जो है, ध्यान से देखें बेटा, ये चीज जो है मेरे पास, आ, ये इसको बना देते हैं नैम, ठीक है। हम क्या करते हैं, दिस इज नैम, ये नैग है और ये नैम है, ठीक है। कलर चेंज कर लेते हैं, दिस इज नैम, ठीक है, नैग और नैम है, क्लियर। तो कैसे दिखेगा ये देखो जरा, बैक्टीरिया की सेल वॉल कैसे दिखती है। बैक्टीरिया की सेल वॉल बेटा एक बार दूसरे पेज पे देखते हैं, नैग और नैम से हम कैसे बना सकते हैं सेल वॉल, एक बार जरा फटाफट से देखते हैं। देखिए हमने क्या करना है बेटा, हमने क्या करना है, सेल वॉल देखनी है। देखिए बैक्टीरिया की सेल वॉल कैसे बना सकते हैं, एक बार इस पेज पे देखेंगे, फिर उसको दोबारा से बता रहे हैं। देखिए इस तरीके से ये नैग लगा हुआ है ऐसे, इसके बीच में नैम लगा दीजिए, दिस इज नैम, ठीक है। फिर मेरे पास मैं दोबारा से इस तरीके से बना सकता हूं, दिस इज ऐसे नैग और नैम मैंने अल्टरनेट लगा दिया ना। अगर आप ध्यान से देखें मैंने नैग और नैम जो है उसको अल्टरनेट लगा दिया, ये देख पा रहे हैं। इसको मैंने क्या बोला बेटा, मैंने क्या बोला, मैंने कहा ग्लूकोज की फॉर्म होती है, उसको मॉडिफाई करके नैग बनाते हैं, और नैग से फिर मैंने क्या किया है, नैग से मैंने क्या किया, नैग और नैम बनाया ना, नैग और नैम बनाया। तो जरा देखो मैंने क्या किया यहां पर, ये नैम है मेरे पास, मान लो दिस इज नैम। नैम मतलब ये भी ये ग्लूकोज से बना है, ये भी ग्लूकोज पे ग्रुप जोड़ने से बना है, एक ग्रुप कोई जोड़ दिया मतलब, तो ऐसे मैंने नैग नैम अल्टरनेट लगा लिया। अब इन पर बेटा मेरे पास क्या लगा होता है, इन पे ध्यान से देखेंगे, इन पर क्या लगा होता है, इस तरीके से जो हमारे पास नैम है उस पे अमीनो एसिड की ऐसे चेन होती है, ऐसे ये जो नैम है इस पे अमीनो एसिड की ऐसे चेन होती है। ध्यान से देखना बेटा, इस तरीके से अमीनो एसिड की हमारे पास चेन होती है, इस तरीके से। किस पर चेन होती है ये देख रहे हो, किससे आ रही है ये चेन, एक अमीनो एसिड की ऐसे चेन आ रही है। किस पर आ रही है ये, ये आ रही है हमारे पास किससे, नैम से। तो हमने देखा कि नैग, ध्यान से सुने बेटा क्या बता रहा हूं मैं, मैंने क्या देखा, ध्यान से सुनना, मैंने ये देखा यहां पर कि नैग और नैम अल्टरनेट लगे हैं। आप देखें ध्यान से, दिस वाज नैम, ये नैग था, ठीक है, ये क्या था हमारे पास, नैग, फिर ऐसे नैम है, फिर ये नैग है ऐसे, और इस पे अमीनो एसिड की चेन लगी हुई है। अब इनके बीच में ऐसे क्रॉस लिंकिंग हो जाती है, ऐसे ऐसे क्या हो जाती है, क्रॉस लिंकिंग हो जाती है। इस तरीके से हमारे पास क्रॉस लिंकिंग बन जाती है। तो अगर आप ध्यान से देखो हमारे पास कुछ ऐसा हुआ हुआ है, ध्यान से देखो, ये ये इस तरीके से सेल वॉल बनती है। तो हम सेल वॉल कैसे बना रहे हैं, हम कह रहे हैं कि बीटा डी ग्लूकोज है उसको मॉडिफाई किया नैग में, नैग को मॉडिफाई किया नैम में। यहां हमें थोड़ा सा एक्स्ट्रा बताना पड़ता है, रीजन है उसका कि आपको ये सेल वॉल ऐसी दिखेगी। अगर आप ध्यान से देखोगे बेटा, ये सेल वॉल आपको ऐसी दिखने वाली है। जैसे मैंने ये क्या किया, ध्यान से देखो बेटा, ये सेल वॉल आपको इस तरीके की दिखेगी, ध्यान से देखो, इस तरीके की दिखेगी बेटा आपको ये सेल वॉल इस तरीके की दिखेगी, ठीक है, ध्यान से देखना, इस तरीके का कुछ बना रहा हूं मैं, ठीक है। इसके बीच में मेरे पास ये रहा, ये क्या है सब इस तरीके से बना रहे हैं, ठीक है। अगर आप ध्यान से देखो, ये वाला जो है ये नैम है मेरे, नैम है मेरे पास, और ये क्या है मेरे पास, नैग है। अब बनाओ जरा, हमने नैम पर क्या बनाया था, हमने कहा अमीनो एसिड की चेन है। नैम पर क्या है मेरे पास, इस तरीके से अमीनो एसिड की चेन्स है, ऐसे इस तरीके से, इस तरीके से अमीनो एसिड की चेन्स हैं ऐसे।
इन चेन्स के बीच में हमारे पास क्या है, इन चेन्स के बीच में क्रॉस लिंकिंग हो जाती है। क्रॉस लिंकिंग ऐसी चेन्स हैं, क्रॉस लिंकिंग इसे कहते हैं। इस तरीके की हमारे पास क्रॉस लिंकिंग हो जाएगी। मान लो यहां पर ऐसे क्रॉस लिंकिंग रहता है, नैम पे ऐसे क्रॉस लिंक, तो आपको कुछ ऐसा बना हुआ दिखेगा। आप अगर ध्यान से देखेंगे कुछ इस तरीके का बना हुआ दिखेगा, उस इस तरीके का कुछ बना हुआ दिखेगा। ध्यान से देखो बेटा, इस तरीके का कुछ बना हुआ दिखेगा जिसपे हमारे पास इस तरीके से, बहुत जरूरी है इसको सीखना एक बार, क्योंकि होता क्या है ये कई बार बच्चे कंफ्यूज करते हैं हो का हो है क्या नैग और नैम, और फिर इनके बीच में ऐसे हमने क्रॉस लिंकिंग बना दी, ये सेल वॉल बन गई। ठीक है, इस तरीके की हमारे पास सेल वॉल फॉर्मेशन हो जाती है। समझ में आ रहा है? तो आपको सेल वॉल में बेटा इसका मतलब फाइनल स्ट्रक्चर कुछ ऐसा बन गया ना, अगर आप ध्यान से देखो फाइनल स्ट्रक्चर कुछ ऐसा क्रॉस लिंकिंग सा बन गया। अब आपको एक चीज समझाता हूं, आपने एक एंटीबायोटिक पढ़ी थी पेनिसिलिन। पेनिसिलिन ये क्रॉस लिंकिंग नहीं होने देती। पढ़ा याद है आपने नाइन्थ में भी इस चीज को पढ़ा था, पेनिसिलिन एक एंटीबायोटिक होती है तो जो बैक्टीरिया को किल करती है। तो बैक्टीरिया को कैसे किल करती है? तो मेरे पास ये पेप्टाइड है, this is peptide and this chain, NAG और नैम की इस चेन को ग्लाइकन कह रहे हैं, तो इसलिए पूरे स्ट्रक्चर का नाम क्या हो गया, पेप्टाइडोग्लाइकन हो गया। समझ आ रहा है बेटा? तो हमने क्या पढ़ा, हमने कहा ये पेप्टाइड है और ये पूरी चेन ग्लाइकन है, तो इसलिए हमने इसको नाम दे दिया पेप्टाइडोग्लाइकन। क्या नाम दे दिया? पेप्टाइडोग्लाइकन नाम दे दिया। अब आप देख लो खुद से इस चीज को, ठीक है। तो ये मेरे पास समझो मैंने क्या समझाया, मैंने कहा सेल वॉल जो है वो किसकी बनी है, पेप्टाइडोग्लाइकन की। पेप्टाइडोग्लाइकन क्या है, कार्बोहाइड्रेट है मॉडिफाइड। कैसा मॉडिफाइड? कार्बोहाइड्रेट। उस मॉडिफाइड कार्बोहाइड्रेट में क्या जोड़ दिया मैंने, अमीनो एसिड की चेन जोड़ दी। अब मैंने क्या किया, बीटा डी ग्लूकोज को मॉडिफाई किया नैग में, नैग को मॉडिफाई किया नैम में। ये समझ आ रहा है? बीटा डी ग्लूकोज को मॉडिफाई किया नैग में और नैग को मॉडिफाई किया नैग नैम में। तो हमने यही किया ना, हमने ये क्या किया, पूरी चेन बना दी ऐसे, इस तरीके से पूरी क्या बना दी, चेन बना दी। तो हमने क्या किया, ध्यान से सुनेंगे, हमने क्या किया, हमने नैग और नैम को अल्टरनेट लगाया, ठीक है। उस नैम पर मैंने क्या लगाया है, अमीनो एसिड की ये चेन लगाई है, उनके बीच में क्रॉस लिंकिंग। तो ऐसे कुछ थ्रेड्स बनाए, ठीक है, जो जो नैग और नैम के थे, फिर उस पर क्या बनाई, ऐसे अमीनो एसिड की चेन बनाई, और फिर उनके बीच में हमने क्या कर दी बेटा, ऐसे क्रॉस लिंकिंग कर दी, ठीक है। ये क्रॉस लिंकिंग कौन नहीं होने देता, कौन रोकता है, पेनिसिलिन। उससे क्या होगा, बैक्टीरिया किल हो जाएगा। क्यों किल हो जाएगा भाई? अगर सेल वॉल नहीं होगी तो सेल वॉल का मेन रोल क्या है, आगे आ जाओ जरा। अगर हम यहां सेल वॉल पढ़ चुके हैं तो हम यहां बात कर सकते हैं सेल वॉल क्या करती है। तो सेल वॉल क्या करती है बेटा, सबसे पहले शेप देती है।
रिजिडिटी देती है। ये सब लिखता है एनसीईआरटी, रिजिडिटी देती है, ठीक है। उसके अलावा प्रिवेंट करती है बर्स्टिंग से, फटने से बचाती है, क्योंकि पानी एंटर करके इसको मतलब सेल पे फोर्स लगाता है, तो prevent from bursting, prevent from bursting, ठीक है। तो शेप हो गया, रिजिडिटी हो गया, बर्स्टिंग से बचाती है। लेकिन अगर सेल वॉल नहीं होगी तो सेल बर्स्ट कर जाएगा पानी एंटर करने से, ठीक है। पानी क्यों एंटर करेगा? क्योंकि सेल के अंदर साइटोप्लाज्म हाइपरटोनिक होता है as compare to pure water. यहां तक समझ आ रही है? तो ये हमने सेल वॉल के बारे में पढ़ लिया है ना। बैक्टीरिया की cell wall is made up of one chemical known as peptidoglycan. Peptidoglycan modified sugar का बना होता है, बीटा डी ग्लूकोज के मॉडिफिकेशन होती है दो, नैग और नैम। नैग और नैम को अल्टरनेट लगाते हैं, उसका फिर क्रॉस लिंकिंग करते हैं, क्या लगा के, अमीनो एसिड लगा के। एनसीईआरटी में टेबल पढ़ोगे जो दे रखी है आपके पास, एक टेबल दे रखी है आपके पास, शायद पेज नंबर 18 पर होगी। तो वो जो टेबल है बेटा हमारे पास, अ, 18 या 17 पे आपको मिल जाएगी। वो जो टेबल है उसमें अमीनो एसिड और कार्बोहाइड्रेट लिखा हुआ है उसकी सेल वॉल पे, तो ध्यान रखना आप, ये चीज जो है आपको याद रखनी है, ठीक है। नेक्स्ट हम लोग बात कर सकते हैं स्ट्रक्चर डिटेल की। अब आगे बात कर लेते हैं, हमने ये पढ़ लिया, हमने पढ़ लिया ये। अब हम बात कर सकते हैं किसकी, प्लाज्मा मेम्ब्रेन। तो हम कह रहे हैं बेटा जो बैक्टीरिया की हमने, अ, लेयर्स बनाई हैं, हमने सबसे पहले ये बनाया था ग्लाइकोकैलिक्स, सेकेंड लेयर हमने क्या बनाई थी बेटा, सेल वॉल, और थर्ड लेयर हमने क्या बनाई थी, दिस वाज प्लाज्मा मेम्ब्रेन। इसके बारे में जान रहे हैं, दिस इज प्लाज्मा मेम्ब्रेन। इसको मैं प्लाज्मा मेम्ब्रेन या सेल मेम्ब्रेन कह रहा हूं। एनसीईआरटी की लाइन चेक करें, ये एक स्ट्रक्चर है जो दोनों में सिमिलर है, प्रोकैरियोटिक और यूकैरियोटिक सेल में सिमिलर है। तो दिस इज, ये क्वेश्चन आया था नीट में कि this is similar in prokaryotic, in prokaryotic and eukaryotic cell. Eukaryotic और प्रोकैरियोटिक सेल में ये सिमिलर है। ये क्या है, सिमिलर है बेटा, है ना, ये सिमिलर है। तो प्रोकैरियोटिक और यूकैरियोटिक सेल में हमारे पास क्या है, ये चीज सिमिलर है। अब सुनो ध्यान से, ये तो बात होगी प्लाज्मा मेम्ब्रेन की। This is similar in prokaryotic and eukaryotic cell. यहां तक समझ आ रहा है, ये सिमिलर है किसके बीच में, प्रोकैरियोटिक और यूकैरियोटिक सेल के बीच में सेम है। आगे सुनना ध्यान से, plasma membrane is made up of, made up of lipid bilayer. किसका बना, lipid bilayer. Now lipid bilayer क्या होता है, समझे ध्यान से। आपके पास एक लिपिड होता है जिसे फॉस्फोलिपिड कहते हैं। जैसे मेरे पास ग्लिसरॉल पर यहां फैटी एसिड जुड़ा होता है। देखो what is structure of glycerol, ध्यान से सुनेंगे। ग्लिसरॉल क्या होता है भाई, देखो जरा, this is structure of glycerol. Glycerol का ये स्ट्रक्चर होता है बेटा, एनसीईआरटी चेक करोगे, बायोमोलिक्यूल में लिखा है ट्राई हाइड्रोक्सी प्रोपेन, मतलब तीन OH ग्रुप और तीन कार्बन प्रोपेन, ऐसा वर्ड लिख दिया उसने। तो ग्लिसरॉल है। देखो ग्लिसरॉल पर यहां जोड़ते हैं फैटी एसिड। क्या जोड़ते हैं इधर? इधर क्या लिंक करते हैं? फैटी एसिड। फैटी एसिड जोड़ दिया। यहां भी जोड़ते हैं फैटी एसिड। फैटी एसिड क्या होती है? एक लॉन्ग चेन होती है कार्बोक्सिलिक एसिड की। और यहां जोड़ते हैं फॉस्फेट। इस लिपिड को हम बोलते हैं फॉस्फोलिपिड, जो प्लाज्मा मेम्ब्रेन में होती है। ये स्ट्रक्चर कुछ इस तरीके का दिखेगा आपको कि फैटी एसिड जो है उससे जुड़ने के बाद हमारे पास लॉन्ग चेन कार्बोक्सिलिक एसिड की बन जाएगी। बीच में बॉन्ड भी दिखाना चाहिए हमें, वो बॉन्ड जो ईस्टर बॉन्ड है, कहां से आया ईस्टर बॉन्ड? क्योंकि ये कार्बोक्सिलिक एसिड है, ये अल्कोहल है, ईस्टर आना चाहिए, है ना। जो बच्चे टेंथ के हैं वो समझ सकते हैं इस बात को कि ईस्टर कब बनता है। तो आपको ये फैटी एसिड का स्ट्रक्चर ऐसा दिखेगा कि इस जगह पर एक लॉन्ग चेन दिख जाएगी, यहां पर जुड़ने के बाद एक लॉन्ग चेन यहां दिख जाएगी और यहां पर आपको फॉस्फेट दिख जाएगा, मतलब फॉस्फोलिपिड इसे कहते हैं। ग्लिसरॉल पर एक फैटी एसिड यहां जुड़ा, एक यहां जुड़ा और यहां मैंने फॉस्फेट जोड़ दिया, इसे फॉस्फोलिपिड कहते हैं। अगर आप ध्यान से देखोगे, this phospholipid is look like this is phosphate, ये हाइड्रोफिलिक है, फॉस्फेट पे चार्ज होता है इसलिए पानी में घुल जाता है। This is known as hydrophilic. Now these two are long chain of hydrocarbon, they are hydrophobic, ये वाटर रिपेलिंग है। तो क्या सीखा हमने? हमने सीखा plasma membrane is made up of lipid bilayer, lipid is phospholipid. Lipid क्या है? फॉस्फोलिपिड है, जो सब में होता है, फॉस्फोलिपिड ही होता है सब में, फॉस्फोलिपिड है। अब इस फॉस्फोलिपिड को हम जान रहे हैं क्या है। Now phospholipid is made up of this glycerol, glycerol के बाद ये दो fatty acid and this phosphate is at third position. Now this type of structure form, one part is hydrophilic जो पानी के साथ अट्रैक्ट हो रहा है, and another part is hydrophobic chain. These are एक लंबी चेन बनेगी जो हाइड्रोफोबिक है, ये फॉस्फोलिपिड है। इसको अगर मैं दिखाऊं तो ये ऐसे दिखा सकता हूं। इसको दिखाने का एक तरीका ये भी है, this is hydrophilic part and this hydrophobic part is represented by this. इस हाइड्रोफोबिक पार्ट को ध्यान से सुनेंगे बेटा। मान लो ये मैंने, अ, ये वाला इसको इससे कलर से दिखा देते हैं, थोड़ा अच्छा लगेगा आपको, कलर मैच करेगा, हाँ नहीं तो कुछ को इसकी भी दिक्कत है कि कलर बदल दिया सबने।
रंग बदलने से नहीं होता है बेटा। देखो this is hydrophilic part, this one, और इस पे ये हमारे पास एक लॉन्ग चेन बनेगी इसकी, ये ये मेरे पास फॉस्फोलिपिड बन गया। देखो कैसे बनाया, ग्लिसरॉल लिया, एक फैटी एसिड, दूसरा फैटी एसिड फॉस्फेट, ये लॉन्ग चेन बनती है, फैटी एसिड लॉन्ग चेन होती है हाइड्रोकार्बन की, ये हाइड्रोफोबिक होता है। तो these two are hydrophobic part, this is hydrophilic. ये एक लिपिड बनाया मैंने, ये क्या बनाया मैंने, एक लिपिड बनाया। तो दिस इज हाइड्रोफिलिक, ये हाइड्रो क्या है, फिलिक है, है ना, and these two are, these two are ends are hydrophobic. तो ये एक बेसिक चीज समझ आनी चाहिए कि plasma membrane is made up of lipid bilayer, है ना। लिपिड बाइलेयर है क्या, ध्यान से सुनो, लिपिड बाइलेयर है क्या, क्लियर। लिपिड बाइलेयर जो है बेटा वो कैसे बनाएंगे, पर उसमें लिपिड फॉस्फोलिपिड है और दोनों में सेम होती है। तो फॉस्फोलिपिड क्या है, सबसे पहले ग्लिसरॉल पे दो फैटी एसिड एक फॉस्फेट जोड़ा तो ये एक हाइड्रोफोबिक एंड आ गया। This is hydrophilic because charge होता है फॉस्फेट पे। चलो अब आगे जाओ, इसका मतलब it will look like this. आपके पास ये स्ट्रक्चर अवेलेबल है, ये स्ट्रक्चर आपके पास अवेलेबल है, है ना। अब इससे प्लाज्मा मेम्ब्रेन कैसे बनेगी वो देख लो आप, प्लाज्मा मेम्ब्रेन कैसे बनाओगे वो देख लो आप फटाफट से। प्लाज्मा मेम्ब्रेन बेटा ऐसे बनेगी। हमने लिपिड बाइलेयर की बात करी थी, जो बच्चे कहेंगे सर बीच में ये क्यों पढ़ा रहे हैं, क्योंकि बेटा तुम्हारे बेसिक ही गड़बड़ है इस चैप्टर के, सबसे खराब चीज ये है, इसको तुमने पार्ट्स में पढ़ रखा है इसलिए पढ़ा रहे हैं। ये देखो, ये लिपिड बाइलेयर ऐसे बन गई, देख रहे हो, ये इस तरीके से मेरे पास लिपिड बाइलेयर बन गई है ना। इस तरीके से हमने क्या कर दिया, लिपिड बाइलेयर बन गई। अगर आपको समझ आ जाए मेरी बात तो ये चीज समझो, ये क्या किया मैंने, बाहर की तरफ पानी है तो ये, ये हाइड्रोफिलिक है, ये वाला एंड हाइड्रोफिलिक है, clear. This is also hydrophilic, और अंदर का पूरा पार्ट क्या आ जाएगा, हाइड्रोफोबिक। ये बन गए लिपिड बाइलेयर। ऐसी ही लिपिड बाइलेयर किसमें होती है, प्रोकैरियोट में होती है और ऐसी ही यूकैरियोट में होती है, clear. This whole structure is convert into a circular form, ऐसे का ऐसा एक सर्कुलर फॉर्म बन जाती है जिसे आप क्या बोलते हो, ये प्लाज्मा मेम्ब्रेन जो बन गई, और ये अंदर की जगह को आप क्या बोलते हो, ये सेल बनता है ना ऐसे। ये चीज समझ आ रही है? सर्कुलर फॉर्म होने से क्या फायदा होगा, ये हाइड्रोफोबिक पार्ट पानी को एक्सपोज नहीं होगा। देखो इधर भी पानी है इसलिए हाइड्रोफिलिक, इधर भी पानी है साइटोप्लाज्म में, है ना। तो ये इस तरीके से प्लाज्मा मेम्ब्रेन बनी है, और इस प्लाज्मा मेम्ब्रेन पे बीच बीच में हम क्या कर सकते हैं, प्रोटीन लगा सकते हैं। ऐसे बीच में हम प्रोटीन के क्या लगा देंगे, channel. Now this protein channel और पंप लगा के चीजों की मूवमेंट करा सकते हैं, क्योंकि चीजें जैसे कि सोडियम वगैरह ऐसी चीजों की मूवमेंट के लिए मुझे प्रोटीन के चैनल चाहिए, वो इसके बीच में होंगे।
यहां तक समझ आ गई? तो ये प्लाज्मा मेम्ब्रेन का स्ट्रक्चर प्रोकैरियोटिक और यूकैरियोटिक में सिमिलर होता है। And plasma membrane is made up of lipid bilayer. This is one layer and this is one layer, दोनों को मिला के हम कहते हैं लिपिड बाइलेयर। समझ आ रहा है? तो अगर मैं कहूंगा लिपिड बाइलेयर, ऐसी लिपिड बाइलेयर की सब सारी ऑर्गेनल में होता है, जैसे ईआर हो गया, गोल्जी बॉडी यूकैरियोटिक में, प्रोकैरियोटिक में इस लिपिड बाइलेयर से बाउंड कोई भी ऑर्गेनल नहीं होती। मतलब मेरी बात समझो ध्यान से, जितनी भी ऑर्गेनल है गोल्जी बॉडी, लाइसोसोम, ईआर, उनमें यही लिपिड बाइलेयर उनकी आउटर लेयर बनाती है। समझ में आ रहा है? इवन माइटोकॉन्ड्रिया, क्लोरोप्लास्ट। प्रोकैरियोट में ये लिपिड बाइलेयर सिर्फ प्लाज्मा मेम्ब्रेन में है और कोई ऑर्गेनल है ही नहीं जिसके बाहर ये लेयर हो। तो हम ये कहते हैं कि membrane bound organelle is absent in prokaryotic cell. Clear हो गई बात, मुझे ऐसा लग रहा है। चलिए अब हम जो इसके आगे जो पढ़ेंगे बेटा वो रहेगा हमारे पास, नेक्स्ट रहेगा जो हम लोग डिस्कस कर रहे हैं वो रहेगा बेटा एक बार पिलाई, फिम्ब्रियाई और इसके बारे में जान लेते हैं, फ्लैजिला के बारे में। तो ये हमारे पास क्या है, ये हमारे पास है बेटा ग्लाइकोकैलिक्स। ये फिर हमने क्या बनाई, सेल वॉल बना दी ऐसे, ठीक है। और फिर हमने क्या बनाई है बेटा, ये प्लाज्मा मेम्ब्रेन बनाई। तो हमने जो स्ट्रक्चर्स पढ़ने हैं वो कौन कौन से हैं उनको डिस्कस कर लेते हैं एक बार जरा फटाफट से। हमें जो पढ़ना है बेटा, हमें दो स्ट्रक्चर पहले पढ़ रहे हैं हम लोग, देखिए बहुत ध्यान से, दो स्ट्रक्चर पहले पढ़ रहे हैं। पहला स्ट्रक्चर हमारे पास इस तरीके से है, बहुत छोटे होंगे और एक थोड़े बड़े होंगे इस तरीके से, ऐसे। इनको हम क्या नाम दे रहे हैं, ध्यान से सुनो, इनको हम क्या नाम दे रहे हैं, इनको हम नाम दे रहे हैं बेटा, ये वाले जो स्ट्रक्चर्स हैं इनको हम नाम दे रहे हैं पिलाई और इनको हम नाम दे रहे हैं फिम्ब्रियाई। ध्यान से देखना, इंपॉर्टेंट है, ठीक है। पिलाई और फिम्ब्रियाई ये दो हैं स्ट्रक्चर, है ना। तो जरा इनके बारे में जान लेते हैं, इंपॉर्टेंट चीजें क्या है पिलाई और फिम्ब्रियाई के बारे में। पिलाई और फिम्ब्रियाई, देखिए फिम्ब्रियाई ज्यादा नंबर में होता है, ये लेस इन नंबर होता है, तो हम लिख सकते हैं this is less in number, pili come number में होते हैं, फिम्ब्रियाई मोर इन नंबर, है ना, ये नंबर में ज्यादा होते हैं, ठीक है, क्लियर। पिलाई की शेप एनसीईआरटी ने लिखी है ट्यूबुलर, ट्यूब जैसी है, ट्यूबुलर शेप है, आप देख पा रहे हो ऐसी ट्यूब जैसी शेप है, क्लियर। फिम्ब्रियाई की ब्रिसल शेप है, जो ब्रश के ब्रिसल्स होते हैं वैसी शेप का है, ठीक है। फिम्ब्रियाई, फिम्ब्रियाई किस लिए आता है, अटैचमेंट के लिए। कहां पर attachment, attachment on substratum, attachment on substratum. Clear हो गई बात, ठीक है। और ये कहां आता है पिलाई, ये कहां आता है, ये लेस इन नंबर है, ये ट्यूबुलर है, ये कहां आता है बेटा, पिलाई जो होता है एनसीईआरटी लिखती है made up of, made up of special protein, स्पेशल किसका बना है? प्रोटीन का। ये स्पेशल प्रोटीन का बना हुआ है और ये बेसिकली हम पढ़ेंगे पिलाई का कुछ रोल सेक्सुअल रिप्रोडक्शन में है। क्लियर? ये कम नंबर में होते हैं, ज्यादा बड़े साइज के होते हैं, फिम्ब्रियाई स्मॉल साइज होता है, ज्यादा नंबर में होते हैं। ठीक है, इनका काम होता है अटैचमेंट टू सबस्ट्रेटम, लाइक किसी रॉक पर, किसी पैथोजन, किसी और ऑर्गेनिज्म पे अटैचमेंट का काम करते हैं। यहां तक समझ आ रही है? तो ये पिलाई हो गया, ये फिम्ब्रियाई हो गया, जो आपको समझना है। ठीक है, इसके अलावा बेटा इन दोनों के अलावा एक स्ट्रक्चर और होता है जो इस पर प्रेजेंट होता है, उसके तीन पार्ट होते हैं, फ्लैजिला कहते हैं उसे, इस तरीके से। This is flagella. Flagella के हमारे पास बेटा तीन पार्ट्स हैं जो आपको दिखेंगे। उन तीन पार्ट्स में से सबसे पहले पार्ट को कहते हैं बेसल बॉडी। बेसल बॉडी, इस वाले पार्ट को कहते हैं हुक, और इस पार्ट को कहते हैं फिलामेंट, जो सबसे बड़ा पार्ट है। तो मेरे पास फ्लैजिला के तीन पार्ट हो गए, है ना। फ्लैजिला क्या होता है बेटा? फ्लैजिला मूवमेंट के लिए होता है। हमेशा याद रखना, जब भी आपको फ्लैजिला पढ़ाया जाएगा तो मोटाइल और नॉन मोटाइल के लिए। तो हम ये समझेंगे फ्लैजिला किसमें हेल्प करता है? फ्लैजिला हेल्प इन मोटिलिटी। किसमें हेल्प कर रहा है? चलने में हेल्प कर रहा है सेल को। हम कह रहे हैं फ्लैजिला हेल्प करता है मोटिलिटी में। मोटिलिटी का क्या मतलब हुआ? ये बेसिकली डील करता है कि सेल कैसे मूव करता है, इन चीजों से डील करता है। अब जरा आगे देखो बेटा, ध्यान से सुनना। फ्लैजिला हेल्प करता है मोटिलिटी में। अब जरा नेक्स्ट समझना ध्यान से। अगर फ्लैजिला है तो हम वर्ड यूज करते हैं ट्राइकस। ट्राइकस वर्ड कब यूज करते हैं? फ्लैजिला की प्रेजेंस पे। फ्लैजिला की प्रेजेंस पे। अब आप जरा खुद से सोचो, अगर किसी बैक्टीरिया में सिंगल फ्लैजिला हो तो उसे मैं क्या लिख सकता हूं? मोनोट्राइकस, ऐसा वर्ड यूज कर सकता हूं। अगर दो हो, एनसीईआरटी ने लिखा है इसकी नंबर और अरेंजमेंट अलग है। एनसीईआरटी ने एक वर्ड लिखा है कि इनकी नंबर किसकी, फ्लैजिला का नंबर और अरेंजमेंट क्या होता है, अलग-अलग होता है। तो इसको मोनोट्राइकस बोला, इसको मैं क्या बोल सकता हूं, एम्फी, दोनों तरफ है ना, एम्फीट्राइकस। ठीक है, अब देखो जरा, चारों तरफ है, पेरी, पेरी का मतलब चारों तरफ, ट्राइकस तो एक कॉमन वर्ड यूज कर ही रहे हैं। अगर किसी तरफ ऐसा बंच हो, बंच मतलब पूरा खूब सारा ऐसे, इसको बोलते हैं बेटा हमारे पास, इसको बोलते हैं हम लोग सिफेलोट्राइकस, सिफेलोट्राइकस, है ना, क्लियर। और दोनों तरफ बंच हो, इसके लिए लोफोट्राइकस कहते हैं। अब यहां से क्वेश्चन नहीं आता है जो ये ट्राइकस के लिखे, क्वेश्चन आता है कि किसमें फ्लैजिला नहीं है। नीट में जब क्वेश्चन आता है तो पूछता है किसमें नहीं है, तो आपने याद रखना है उसे ए ट्राइकस बोलेंगे। ए ट्राइकस मतलब, ए आर ट्राइकस मतलब फ्लैजिला नहीं है। तो किस ग्रुप में फ्लैजिला नहीं है ये याद करना है, नो फ्लैजिला।
बेटा फ्लैजिला एक स्ट्रक्चर होता है मूवमेंट के लिए, उसके तीन पार्ट होते हैं, बेसल बॉडी, हुक, फिलामेंट। अगर ये फ्लैजिला का नंबर और अरेंजमेंट अलग-अलग होती है, ठीक है, हम कहते हैं कि फ्लैजिला नहीं है तो कहेंगे नो फ्लैजिला एट्राइकस। उसमें तुम्हारे पास इसके एग्जाम्पल पूछता है। एक याद कर लो कोकस बैक्टीरिया, दूसरा याद कर लो साइनोबैक्टीरिया में फ्लैजिला नहीं होता, तीसरा आप याद करो, आप जो याद करना है दैट इज माइकोप्लाज्मा। इन तीन ग्रुप में आप याद रखो फ्लैजिला नहीं होगा। फ्लैजिला मेनली आपके पास बेसिलस में मिल जाता है इसलिए, ठीक है। तो ये चीज समझ आ गई आपको, क्लियर। कोकस, साइनोबैक्टीरिया, माइकोप्लाज्मा, इनमें फ्लैजिला नहीं होता। क्वेश्चन आएगा नॉन मोटाइल सेल, तो आप उसमें इनके एग्जाम्पल खोजो, आपको आंसर मिल जाएगा, ठीक है। क्लियर हो गई बात, यहां तक समझ आ गया। अभी तक हमने कितने स्ट्रक्चर पढ़े? सिक्स। सिक्स में कौन कौन सा पढ़ा है हमने? हमने पढ़ा है बेटा, ध्यान सुने, हमने कौन कौन सा स्ट्रक्चर पढ़ा है? हमने, अ, सिक्स स्ट्रक्चर में पढ़े हैं। हमने, अ, सेल वॉल पढ़ ली, अ, प्लाज्मा मेम्ब्रेन पढ़ लिया, ग्लाइकोकैलिक्स, पिलाई, फिम्ब्रियाई, फ्लैजिला, इन दोनों को, इन तीनों को सरफेस स्ट्रक्चर बोलते हैं। पिलाई, अ, फिम्ब्रियाई और फ्लैजिला तीनों को मिला के बेटा हम क्या बोलते हैं? Surface structure. चेक एनसीईआरटी मिलेगा, ठीक है। अब हम चले गए सेल के अंदर, अब हम सेल के अंदर चले गए, ठीक है, क्लियर। सेल के अंदर हमारे पास क्या है, ध्यान से देखेंगे। सेल के अंदर ये देखो सेल वॉल है, this is cell wall and this is plasma membrane. This one is plasma membrane जो ऐसे फोल्ड है, इस तरीके से अंदर की तरफ फोल्ड हो सकता है। Now this is known as mesosome. ध्यान से सुनना, प्लाज्मा मेम्ब्रेन की अंदर की तरफ फोल्डिंग को मीजोसोम कहते हैं। ध्यान से सुनो बेटा, इसको हम क्या नाम देते हैं? मीजोसोम कहते हैं। ऐसे अंदर की फोल्डिंग को मैंने इसी को जूम करके यहां पर दिखाया है आपको। तो ये मीजोसोम क्या होता है, व्हाट इज मीजोसोम, ध्यान से समझेंगे। क्योंकि बैक्टीरिया में मेम्ब्रेन बाउंड ऑर्गेनल नहीं है तो कहीं ना कहीं प्लाज्मा मेम्ब्रेन पर कुछ एंजाइम लगाकर उससे कुछ काम करवाने पड़ेंगे या some other function plasma membrane की मदद से करेंगे। तो प्लाज्मा, हम लिख रहे हैं इस बात को, सिंस हमारे पास bacteria, prokaryotic cell, bacteria lack membrane bound organelle, membrane bound organelle जैसे कि माइटोकॉन्ड्रिया नहीं है, तो सम फंक्शंस, कुछ फंक्शंस किसको दिए गए हैं? मीजोसोम को। Some functions given to mesosome, ये फंक्शन किसको दिए गए हैं? मीजोसोम्स को दिए गए हैं। अब मीजोसोम क्या है भाई? अंदर की तरफ फोल्डिंग है, हम लिखेंगे इन फोल्डिंग। सबसे पहले क्या वर्ड यूज करेंगे? इन फोल्डिंग, है ना, हम ये वर्ड यूज करेंगे बेटा, इन फोल्डिंग। प्लाज्मा मेम्ब्रेन की क्या है ये? इन फोल्डिंग। हम यहां पे लिख रहे हैं बच्चे, प्लाज्मा मेम्ब्रेन की इन फोल्डिंग, अंदर की तरफ फोल्ड है, देख रहे हो अंदर की तरफ, infolding of plasma membrane, cell membrane lipid bilayer की अंदर की तरफ फोल्डिंग है।
अगर आप देखो इनकी तीन शेप दिख रही है। This shape is known as, shape भी मेंशन है एनसीईआरटी में, है ना, आप चेक करोगे तो आपको मिल जाएगी शेप, एकदम लास्ट में लिखी हुई है, जहां मीजोसोम गिवन है एकदम उसकी लास्ट लाइंस में होगा ये, ठीक है। This is known as vesicle, ठीक है, क्लियर। इसको हम ट्यूब्यूल बोल सकते हैं and this is known as lamellae. ये कुछ शेप्स दे रखी है ना, कुछ क्या दे रखी है, शेप्स दे रखे हैं। वेसिकल बेसिकली सरफेस एरिया का फर्क है, जितनी ज्यादा फोल्ड है उस हिसाब से शेप है, है ना। यहां तक समझ आ गई। अब आ जाओ जरा, इन फोल्डिंग है किसकी, प्लाज्मा मेम्ब्रेन की। अब इनके रोल क्या है, बहुत इंपॉर्टेंट। सबसे पहले क्योंकि इनमें माइटोकॉन्ड्रिया नहीं है, रेस्पिरेशन के कुछ एंजाइम इन पे लगाए जाते हैं। तो सबसे पहले मैं यहां लिखूंगा रेस्पिरेटरी एंजाइम। रेस्पिरेशन के एंजाइम यहां पर लगे हुए होते हैं मीजोसोम पे, क्योंकि हमारे पास क्या नहीं है, माइटोकॉन्ड्रिया नहीं है, तो कुछ उसका रोल इसको दे दिया हमने, क्लियर। तो कई बार पूछ लेता है माइटोकॉन्ड्रिया के क्रिस्टे जैसा कोई स्ट्रक्चर प्रोकैरियोटिक सेल में बताओ, तो आप कहोगे मीजोसोम। यहां तक समझ आ रही है? आगे सुनो ध्यान से। दूसरा, ये कई बार क्या करता है बेटा, इसके हेल्प से ही बाहर सेल वॉल पे मटेरियल डिपॉजिट करते हैं। तो हम लिख सकते हैं ये हेल्प करता है किसमें, सेल वॉल फॉर्मेशन में। किसमें हेल्प करता है, सेल वॉल फॉर्मेशन में। तीसरी चीज क्या होती है, जब मुझे कोई चीज सेल के अंदर से बाहर फेंकनी है, रिलीज करनी है, वो इस मीजोसोम की हेल्प से मेम्ब्रेन बना के थ्रो कर सकते हैं, ऐसा कुछ कर सकते हैं। क्योंकि जब आप यूकैरियोटिक सेल पढ़ोगे तो चीजें थ्रो करने में प्लाज्मा मेम्ब्रेन का रोल होता है, तो यहां पर भी वो रोल करेगा ये। तो हम ये कह सकते हैं it is help in cell secretion, cell में से कुछ बाहर फेंकने के लिए हेल्प करता है। इसके अलावा बेटा एक रिप्रोडक्शन में रोल होता है मीजोसोम का, वो मैं आपको दिखा देता हूं। नॉर्मली क्या होता है, मान लो ये बैक्टीरिया का सेल है, ठीक है, ये बैक्टीरिया का सेल है और ये इसकी सेल वॉल है, ध्यान से समझेंगे, ये सेल वॉल है, ठीक है, ये मेरे पास यहाँ पे ये, ये मीजोसोम है। ऐसे होता ही है बेटा, न्यूक्लियोइड इससे अटैच है, यहाँ न्यूक्लियोइड क्या है, इससे ऐसे अटैच है, ये न्यूक्लियोइड है। What is nucleoid? Bacteria का डीएनए, ये इससे अटैच है। असल में ये होता क्या है कि इस न्यूक्लियोइड की इससे लग, मतलब न्यूक्लियोइड जो है इसकी कॉपी बना देते हैं हम। कॉपी क्यों बनाते हैं? क्योंकि मुझे दो सेल बनाने तो मैंने कॉपी बना दी, तो मीजोसोम से लग कर ही ऐसे कॉपी बन जाती है। तो कहीं ना कहीं ये किसमें हेल्प कर रहा है, जेनेटिक मटेरियल के रेप्लिकेशन में, डीएनए रेप्लिकेशन में मदद कर रहा है। दूसरा फिर क्या होता है, हमारे पास ऐसे दो मीजोसोम बन जाते हैं और उन दोनों मीजोसोम पर ये न्यूक्लियोइड अटैच है। ये जो न्यूक्लियोइड है ये दोनों मीजोसोम पे अटैच हो जाता है और फिर फाइनली ये जो मीजोसोम होते हैं ये आपस में एक दूसरे से सेपरेट हो जाते हैं ऐसे। देखो ध्यान से बेटा क्या हुआ, देखो हमने क्या किया, ध्यान से सुनना, हमने क्या किया, हमारे पास दिस इज मीजोसोम, इस मीजोसोम से क्या अटैच है, ये न्यूक्लियोइड अटैच है, ठीक है। एक न्यूक्लियोइड का रेप्लिकेशन करके दूसरा न्यूक्लियोइड बन गया, फिर दो मीजोसोम बन गए, फिर ये एक दूसरे से सेपरेट हो जाते हैं मीजोसोम ऐसे। उससे क्या होता है, फाइनली सेल रेडी हो जाता है डिवाइड करने के लिए। मतलब फाइनली मेरे पास क्या होता है, सेल डिवीजन पॉसिबल होती है। जैसे मान लो सेल वॉल बना ही देते हैं इसके बाद, तो फिर हम इसको डिवाइड करके दो सेल बना सकते हैं ऐसे, ठीक है। तो एनसीईआरटी ने क्या लिखा है, एनसीईआरटी ने लिखा है कि बाइनरी फिजन में या बेसिकली मीजोसोम किसमें हेल्प करते हैं, एक रोल और लिखूंगा मैं इसका, help in, help in DNA replication, क्योंकि मीजोसोम के साथ लगकर क्या हो गई, डीएनए रेप्लिकेशन हो गई। एंड हम लिख रहे हैं सेल डिवीजन, सेल को डिवाइड करने में भी रोल होता है किसका, मीजोसोम का। तो आप देख सकते हैं ये मैंने क्या समझाया, मैंने कहा दिस इज वन न्यूक्लियोइड, ये डबल हो जाता है पहले क्योंकि ये अटैच रहता है मीजोसोम से, फिर दो मीजोसोम बन जाते हैं, एक दूसरे से दूर हो जाएंगे। क्लियर हो गई बात, डन, ठीक है। और फाइनली ये डिवाइड कर जाएगा। That is, this is binary fission. Actual में बैक्टीरिया की डिवीजन को क्या बोलते हैं हम लोग, बाइनरी फिजन बोलते हैं। तो ये हो गया हमारे पास, अ, बेसिकली ये चीज हो गई। अब आ जाओ जरा आगे, नेक्स्ट देखो बेटा, नेक्स्ट देखो। अब हमने ये कौन से स्ट्रक्चर पढ़ लिया, मीजोसोम पढ़ लिया। अब हमें क्या पढ़ना है याद करो, जब हमने स्ट्रक्चर की डिटेल पढ़ी थी, आफ्टर मीजोसोम हमने मीजोसोम पढ़ लिया है, ठीक है, है ना, मीजोसोम पढ़ लिया। प्लाज्मिड के बारे में पढ़ेंगे, न्यूक्लियोइड, राइबोसोम, इंक्लूजन बॉडी, ये चीजें और जाननी है हमने, है ना, ये चीजें हमने और जाननी है, तो जान लेते हैं जरा एक बार। सबसे पहले हम जानते हैं प्लाज्मिड के बारे में। व्हाट इज प्लाज्मिड, क्लियर, ध्यान से सुने, व्हाट इज प्लाज्मिड। हमने ये क्या बना दिया, दिस इज सेल, है ना, दिस इज सेल। यहां पर हमारे पास ये बन गया, देखो ये, और ये मेरे पास क्या थी, प्लाज्मा मेम्ब्रेन, ये प्लाज्मा मेम्ब्रेन थी ऐसे, ये चीज हम बना रहे हैं, ठीक है। अब देखो ध्यान से, ये न्यूक्लियोइड है, क्योंकि हम प्लाज्मिड और न्यूक्लियोइड साथ पढ़ेंगे तो दोनों को कंपैरिजन देखना मैं जो बताऊंगा आपका वो अभी। व्हाट इज न्यूक्लियोइड और दिस इज प्लाज्मिड, ध्यान से सुने, plasmid. Now what is nucleoid? Nucleoid क्या होता है बेटा, ध्यान से समझेंगे। जो बैक्टीरिया का डीएनए होता है ना, डीएनए वो जिस जगह प्रेजेंट होता है without any cover, without any membrane, उसे न्यूक्लियोइड कहते हैं। तो न्यूक्लियोइड वो रीजन है, वो रीजन है जहां बैक्टीरिया का डीएनए प्रेजेंट है, डीएनए प्रेजेंट है, और कैसे प्रेजेंट है, विदाउट एनी मेम्ब्रेन, है ना, जिसमें न्यूक्लियर मेम्ब्रेन नहीं है, विदाउट एनी मेम्ब्रेन प्रेजेंट है। उस लोकेशन को, उस जगह, उस डीएनए को विदाउट एनी मेम्ब्रेन न्यूक्लियोइड कहते हैं, उसे न्यूक्लियोइड कहते हैं। अच्छा, आप देखें ध्यान से, सबसे पहले ये समझें, ये डबल स्ट्रैंडेड डीएनए है, ऐसे डबल स्ट्रैंडेड मतलब ऐसे दो स्ट्रैंड है, ठीक है। अब कुछ बच्चों को ऐसा लगता है कि बैक्टीरिया में सिंगल स्ट्रैंड डीएनए होता है, नहीं, बैक्टीरिया में भी यूकैरियोटिक सेल में ऐसे दो धागे होते हैं डीएनए में। फर्क सिर्फ क्या होता है कि जो यूकैरियोट का डीएनए, ध्यान से सुने बेटा, यूकैरियोट का जो डीएनए है हमारे पास, ध्यान से देखो, ध्यान से देखो बेटा, यूकैरियोट का जो डीएनए है हमारे पास वो लीनियर होता है। लीनियर मतलब लीनियर डीएनए किसमें होता है? ये होता है यूकैरियोट में। व्हाट इज यूकैरियोट का लीनियर डीएनए मतलब ये एंड फ्री है, लेकिन बैक्टीरिया का डीएनए में डबल धागे होते हैं और ये एंड भी जुड़े हुए होते हैं, ये एंड जुड़े हुए होते हैं। ऐसे डीएनए को हम क्या बोलते हैं? सर्कुलर डीएनए। समझ आ रहा है लीनियर और सर्कुलर? ठीक है, तो लीनियर ये हो गया, सर्कुलर मतलब ऐसे। तो सबसे पहले आप क्या क्या पॉइंट याद करोगे? फर्स्ट, ये कैसा डीएनए है? सर्कुलर है। सेकंड, सिंगल डीएनए है, एक ही डीएनए होता है। इसे कई बार हम कंसीडर कर देते हैं सिंगल क्रोमोसोम की फॉर्म में, हम कह देते हैं सिंगल क्रोमोसोम है, सिंगल डीएनए। अब मेरी बात ध्यान से सुनना, बैक्टीरिया का डीएनए जो होता है, ध्यान से सुनेंगे, बैक्टीरिया का डीएनए जो होता है उसको हमने जिस जगह रखा हुआ उसे न्यूक्लियोइड बोल दिया। अब होता यह है कि ऐसा नहीं है कि इस डीएनए को थोड़ा बहुत पैक नहीं किया हुआ। हमें क्या पढ़ेंगे जब हम, हम आगे जाकर यूकैरियोट के बारे में पढ़ेंगे तो हम पढ़ेंगे एक प्रोटीन होती है हिस्टोन्स, जो यूकैरियोट के डीएनए की पैकिंग करते हैं। व्हाट इज पैकिंग? पैकिंग का मतलब किसी जगह को इकट्ठा करके कम जगह पे रखना, that is known as packaging properly. तो हम यहां पर यह कह रहे हैं कि जो बैक्टीरिया का डीएनए उसे भी पैकेजिंग करते हैं, पर हिस्टोन्स नहीं होते। उसमें क्या नहीं होते? हिस्टोन्स नहीं होते। तो आपने क्या क्या पॉइंट याद करने हैं? आपने याद करना है विदाउट मेम्ब्रेन होगा, सर्कुलर होगा, सिंगल डीएनए है। और एक पॉइंट आप लिखोगे कि इसमें पैकेजिंग होगी पर हिस्टोन्स नहीं होंगे। क्या नहीं होंगे? हिस्टोन्स एब्सेंट होते हैं, हिस्टोन्स एब्सेंट होंगे। तो सम अदर प्रोटीन्स, कुछ और प्रोटीन्स हैं जो किसमें हेल्प करेंगी? पैकेजिंग में, हेल्प इन पैकेजिंग। पैकेजिंग मतलब एक तरीके से कम जगह में रखना, क्योंकि अगर मैं छोड़ दूं इसको तो पूरा ही फैल जाएगा साइटोप्लाज्म में, कम जगह में रखा हुआ है। उस प्रोटीन का नाम कर सकते हो, उसका नाम न्यूक्लियोप्लाज्मिन होता है, छोड़ भी सकते हो, जरूरी नहीं है, लेकिन ये समझो कि बैक्टीरिया में एक सिंगल डीएनए होता है जो उसका मेन डीएनए, मेन डीएनए मतलब, आओ जरा वापसी इस पे आओ, मेन डीएनए का क्या मतलब है, ध्यान से सुनना बेटा, ध्यान से समझना जो अब समझाऊंगा मैं यहाँ पे मेन डीएनए का क्या मतलब। देखो हम क्या करते हैं, इस बैक्टीरिया के न्यूक्लियोइड को हम क्या नाम दे देते हैं, इसे नाम दे देते हैं जीनोमिक डीएनए। Now what is genomic DNA? ये मेरे पास एक तरीके का मेन डीएनए है, एक तरीके का क्या है ये मेन डीएनए। तो मैंने क्या किया, बैक्टीरिया के न्यूक्लियोइड को मैंने नाम दे दिया जीनोमिक डीएनए। ये बैक्टीरिया का मेन डीएनए है, ये बैक्टीरिया का क्या है, मेन डीएनए है। इसके अलावा और कोई डीएनए बैक्टीरिया का नहीं होता। यहां तक समझ आ रही है? ये बैक्टीरिया का मेन डीएनए है। दूसरी बात, दूसरा important point, nucleoid genomic DNA, bacteria का मेन डीएनए। मेन डीएनए का मतलब ये होता है कि सारी इंपॉर्टेंट जीन इस पर होती है, मतलब सारी जरूरी जीन जो भी बैक्टीरिया को मतलब अलाइव रहने के लिए चाहिए वो सब इस पर होती है, इसलिए इसको जीनोमिक डीएनए कहते हैं और ये मेन डीएनए होता है। क्लियर? तो ऑल इंपॉर्टेंट जीन इस पर है, ऑल इंपॉर्टेंट जीन इस पर है, और इसी को हम इसीलिए, और इसको हम एक क्रोमोसोम भी कंसीडर करते हैं, सिंगल क्रोमोसोम मानते हैं। ठीक है, तो इसका मतलब, इसका मतलब ये जो प्लाज्मिड है ये क्या है भाई, ये भी एक अलग से डीएनए है, ये भी एक अलग से डीएनए जो सर्कुलर है, डबल स्टैंडर्ड है, सर्कुलर है। तो अगर मैं प्लाज्मिड के बारे में जानने की कोशिश करूं तो मैं क्या कहूंगा, देखो बेटा आप लोग बहुत ध्यान से समझना जो चीजें मैं बोले जा रहा हूं। मैं ये कह रहा हूं कि ये जो न्यूक्लियोइड है ये सर्कुलर होता है, सिंगल डीएनए होता है, सारी जरूरी जीन इस पर होती हैं। ठीक है, तो फिर इस प्लाज्मिड, ये भी डीएनए है, पर इस पर क्या है, तो प्लाज्मिड क्या है, सबसे पहले, सबसे पहला पॉइंट जो इसके बारे में आप याद करोगे, आप कहोगे ये एक्स्ट्रा क्रोमोसोमल है। चार पॉइंट इसके लिए इंपॉर्टेंट होते हैं। एक्स्ट्रा क्रोमोसोमल मतलब मेन, मेन डीएनए से अलावा एक्स्ट्रा है, एक्स्ट्रा क्रोमोसोमल। क्रोमोसोमल किसको बोल रहे थे, इस वाले डीएनए को, तो एक्स्ट्रा क्रोमोसोमल। नेक्स्ट पॉइंट हम लिखेंगे बेटा, ये डबल स्टैंडर्ड है, इसमें भी हमारे पास दो स्ट्रैंड होते हैं। डबल स्टैंडर्ड का मतलब ये भी ऐसे दो धागे का बना हुआ है, पर ये भी सर्कुलर है, डबल स्टैंडर्ड है। तीसरा पॉइंट, ये सर्कुलर है, इसका मतलब इसमें और जी, इसमें जीनोमिक डीएनए में जो मेन डीएनए क्या सिमिलरिटी है, सर्कुलर है दोनों। ठीक है, उसके अलावा हम लिखते हैं सेल्फ रेप्लिकेटिंग। ये बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है जो आपको समझ में आना चाहिए। सेल्फ रेप्लिकेटिंग का क्या मतलब है, ध्यान से समझना। देखो ये जो न्यूक्लियोइड है, ये जो न्यूक्लियोइड है, ये जब डिवाइड करेगा, ध्यान सुनेंगे, जब ये सेल डिवाइड करता है तभी न्यूक्लियोइड डिवाइड करता है। मतलब मैं इस न्यूक्लियोइड से जब दो न्यूक्लियोइड बनाऊंगा तो दो सेल बन जाते हैं। लेकिन ये प्लाज्मिड जो है थोड़ा सा अजीब सा है, इसको इससे लेना देना नहीं है, ये अपनी कॉपी खुद बनाता रहता है। मतलब इसको इससे फर्क नहीं पड़ता, ये डिवाइड करेगा नहीं बनेगा। मतलब एक सेल में ये 40 है तो कुछ टाइम के बाद 400 हो सकते हैं। तो ये क्या होते हैं, सेल्फ रेप्लिकेटिंग होते हैं। सेल्फ रेप्लिकेटिंग का मतलब इनका division not depend on, not depend on किस पे, किस पे डिपेंड नहीं करता, हमारे पास जीनोमिक डीएनए पे डिपेंड नहीं करता। तो ये मेरे पास क्या है, सेल्फ रेप्लिकेटिंग। ये बहुत इंपॉर्टेंट बात है। यही एक टेक्निक है जिसको हम बायोटेक में यूज करते हैं। हम क्या करते हैं, बाहर से एक जीन लगाकर इस पे लगा देते हैं। इस पे जब जीन लगा देंगे बाहर से तो ये अपनी कॉपी बनाए जा रहा है। अभी 40 कॉपी है, जब ये 400 कॉपी बनाएगा तो हमारे जीन की भी 400 कॉपीज हो जाएंगी। इसे कहते हैं जीन की कॉपी बनाना है, जीन क्लोनिंग।
टेक्निक पढ़ेंगे क्लास ट्वेल्थ में बायोटेक। तो हमने यहां पर यह सीखा कि दो तरह का डीएनए है, एक मेन डीएनए जीनोमिक डीएनए, एक एक्स्ट्रा क्रोमोसोमल डीएनए। अब सवाल यह है कि जब मेन डीएनए है तो एक्स्ट्रा क्या कर रहा है? एक्चुअल में क्या होता है, प्लाज्मिड सारे बैक्टीरिया में नहीं होता। तो next important point about plasmid is, next important point about plasmid is कि it is not present in all bacteria. ध्यान से सुने बेटा, it is not present in all bacteria. ये हमारे पास कुछ बैक्टीरिया में होता है और स्पेशल फीचर देता है। तो हमने यहां पर ये बोला दिस प्लाज्मिड के लिए हमने चार फीचर बोल दिए, extra chromosomal, self replicating, circular, double standard. हमने बोला इस पे क्या होती हैं, कुछ एक्स्ट्रा जीन होती हैं, सम एक्स्ट्रा जीन, ठीक है, या सम स्पेशल कैरेक्टर होते हैं, कुछ स्पेशल कैरेक्टर होते हैं जो नेसेसरी नहीं है बहुत ज्यादा, है ना, स्पेशल कंडीशन में काम आएंगे, मतलब लग्जरी टाइप का कुछ है कि कभी कुछ जरूरत पड़ेगी तब काम आएगा। तो ये ऐसा नहीं है, नेसेसरी वाले सारे यहां होते हैं, ठीक है, ये मेन डीएनए। दूसरा, plasmid not present in all bacteria, सारे बैक्टीरिया में नहीं होता। इन ऑल बैक्टीरिया मेरे पास प्लाज्मिड नहीं होता, दिमाग में बिठाओ इस बात को। तो अब यहां पर मैंने ये सीखा कि प्लाज्मिड के कुछ स्पेशल रोल हैं। आई बात समझ? वो रोल कौन नहीं कर रहा? न्यूक्लियोइड नहीं कर रहा। तो प्लाज्मिड के कुछ स्पेशल रोल हैं जो न्यूक्लियोइड नहीं कर रहा। तो न्यूक्लियोइड जब नहीं कर रहा, वो स्पेशल रोल कौन से हैं? पहला एक रोल बता सकते हैं आपको। हो देखो, मान लो ये बैक्टीरिया है, इस पे मैंने एंटीबायोटिक डाला, ये मर रहा है, क्योंकि नॉर्मली एंटीबायोटिक वो केमिकल होते हैं विच कैन किल बैक्टीरिया। लेकिन इस प्लाज्मिड की वजह से ये बैक्टीरिया उस एंटीबायोटिक को असर करने ही ना दे, मतलब प्लाज्मिड कुछ ऐसी प्रोटीन बना दे जिससे जो एंटीबायोटिक आए वो काम ही ना कर पाए। तो इसका मतलब मैं पहला लिख सकता हूं आर प्लाज्मिड, इसकी टाइप होती है बेटा। आर प्लाज्मिड क्या देगा? Resistance against bacteria, against antibiotic, bacteria नहीं, अगेंस्ट एंटीबायोटिक। समझ लो इस बात को। तो what are plasmid? Plasmids are, plasmids are special type of DNA which give some special feature. One feature is, भाई चलो रेजिस्टेंस बना देते हैं बैक्टीरिया के लिए, ठीक है। दूसरा बेटा सेकंड, एक प्लाज्मिड होता है जिसे टीआई प्लाज्मिड कहते हैं। ये किस में होता है? ये ट्यूमर इंड्यूस करता है। टीआई की फुल फॉर्म है ट्यूमर। ट्यूमर मतलब अनकंट्रोल्ड डिवीजन ऑफ सेल, है ना, बिना कंट्रोल के सेल डिवाइड कर रहा है, तो ट्यूमर इंड्यूस कर रहा है प्लांट में, इंड्यूस इन प्लांट। और ये खास तरह के बैक्टीरिया में होता है। उस बैक्टीरिया का नाम आपने करना, आपके सिलेबस में है, ये ट्वेल्थ में नाम आएगा, एग्रोबैक्टीरियम। ये बैक्टीरिया है बेटा, ट्यूमी फेशियंस, कंप्लीट वर्ड है, ब्रेक करके इसलिए लिख रहा हूं कि आपको याद हो जाए। तो ट्यूमीफेशियंस, एग्रोबैक्टीरियम ट्यूमीफेशियन एक क्या है, बैक्टीरिया जिसमें एक स्पेशल टाइप का प्लाज्मिड होता है जो किसी प्लांट के रूट में जाकर डिवीजन प्रमोट कर देता है, जिसे ट्यूमर कहते हैं। वो क्यों ट्यूमर कर रहा है, उसको मजा आ रहा है वहां जाके ट्यूमर कर रहा है? नहीं, हम ये कह रहे हैं बेटा, हम ये कह रहे हैं कि हमारे पास एक बैक्टीरिया है, देखो ध्यान से, this bacteria is known as Agrobacterium. इसमें एक स्पेशल टाइप का प्लाज्मिड है, टीआई प्लाज्मिड। ये प्लाज्मिड क्या करता है, किसी प्लांट के रूट सेल में जाएगा, ऐसे जाएगा और यहां ट्यूमर कर देगा। उस ट्यूमर के सेल से बैक्टीरिया को जो केमिकल चाहिए वो बनवाएगा, है ना। तो स्पेशल बेनिफिट दे रहा है बैक्टीरिया को। यहां तक समझ आ रही है? क्लियर? ये चीज समझ आ रही है? इसके अलावा बेटा एक दो प्लाज्मिड और होते हैं जो आपने पढ़ने होते हैं। एक होता है हमारे पास वो, आ, हमारे पास होता है एफ प्लाज्मिड। एफ प्लाज्मिड किसमें हेल्प करता है? एक तरीके से सेक्सुअल रिप्रोडक्शन में हेल्प करता है। ये हम डिटेल में पढ़ेंगे आगे। तो सेक्सुअल रिप्रोडक्शन में ये क्या करता है, हेल्प करता है एफ प्लाज्मिड। एफ का मतलब हमारे पास क्या हो गया, फर्टिलिटी प्लाज्मिड हो गया। तो फर्टिलिटी प्लाज्मिड किसमें हेल्प कर रहा है, कहीं ना कहीं किसमें हेल्प कर रहा है, सेक्सुअल रिप्रोडक्शन में। क्लियर हो गई बात? तो एफ प्लाज्मिड हेल्प कर रहा है सेक्सुअल रिप्रोडक्शन में। डन, यहां तक क्लियर है? ठीक है, आगे देखें इसे, बहुत इंपॉर्टेंट। देखिए बेटा, एफ प्लाज्मिड के बाद आपने क्या डिटेल देखनी है, देखो ये एफ प्लाज्मिड हो गया, ये किसमें हेल्प कर रहा है, ये किसमें हेल्प कर रहा है, हमारे पास सेक्सुअल रिप्रोडक्शन में हेल्प कर रहा है। क्लियर? इसे हम क्या बोल रहे हैं, एफ प्लाज्मिड बोल रहे हैं। यहां तक समझ आ रही है, ये चीज क्लियर है? ठीक है, अब जरा आगे जाओ, आगे जाओ। देखो इसके अलावा बेटा एक प्लाज्मिड और बता सकते हैं आप, याद रखो तो अच्छा रहेगा, उसका नाम है डिग्रेडेटिव प्लाज्मिड। और ये खास तरह के बैक्टीरिया में होता है जिसका नाम बता देते हैं आपको। पर बेटा आप देखो इसके लिए खास चीज क्या है, हमारे पास क्या होता है, जो ओशियंस होते हैं उसमें जो पानी की शिप होती है वो ऑयल स्पिल कर देती है, मतलब ऑयल फैला देती है। अब उस पानी की जो पान, जो ऑयल फैल गया है, जो स्पिल हो गया ऑयल, उस ऑयल की वजह से एक्वेटिक लाइफ मर जाती है, वहां पे फिश को ऑक्सीजन नहीं मिलेगी। तो हमने क्या किया, एक बैक्टीरिया बनाया, हमने नहीं बनाया मतलब साइंटिस्ट लोगों ने एक बैक्टीरिया बनाया, इंडियन साइंटिस्ट थे, उनका भी कंट्रीब्यूशन था, ए एम चक्रवर्ती नाम है। तो उन्होंने एक प्लाज्मिड उसमें डाला बैक्टीरिया में, वो प्लाज्मिड का नाम डिग्रेडेटिव प्लाज्मिड था। उस बैक्टीरिया का नाम क्या था, स्यूडोमोनास प्यूटिडा। ये बैक्टीरिया क्या कर रहा है बेटा, ये बैक्टीरिया बेसिकली क्या कर रहा है, डिग्रेड कर रहा है किसको, डिग्रेड कर रहा है ऑयल स्पिल्स को, जो फैला हुआ ऑयल है उसको तोड़ रहा है, है ना। स्यूडोमोनास प्यूटिडा एक स्पेशल टाइप का बैक्टीरिया है जो जिसको डाल दिया जहां पर ऑयल फैला हुआ है, उसका वो प्लाज्मिड है, उसने स्पेशल फीचर दे दिया, ऑयल को डाइजेस्ट कर रहा है।
ठीक है। तो प्लाज्मिड स्पेशल फीचर देते हैं, वो सारे बैक्टीरिया में होते नहीं, वो कंपलसरी नहीं है जिंदा रहने के लिए, पर किसी स्पेशल कंडीशन में हेल्प करेंगे। This is what plasmid is, ठीक है, क्लियर, ये चीज समझ आ रहा है बेटा? ठीक। अब प्लाज्मिड के बाद और न्यूक्लियोइड के बाद हमें क्या पढ़ना है बेटा? राइबोसोम्स। Now what are ribosomes? Ribosomes क्या होते हैं बच्चे, ध्यान से सुनो। किसी भी सेल में हमारे पास डीएनए होता है, जैसे दिस इज डीएनए, ये हमारे पास डीएनए है। डीएनए की इंफॉर्मेशन एक पर्टिकुलर मॉलिक्यूल में जाती है जिसे हम क्या बोलते हैं? आरएनए। अब इस आरएनए की इंफॉर्मेशन को यूज करके प्रोटीन बनाने का काम इस ऑर्गेनल का है जिसे हम राइबोसोम कहते हैं। नाउ राइबोसोम क्या हो गए? ऐसी ऑर्गेनल जो आरएनए पर लगकर, आरएनए पर, और बेसिकली कौन सा आरएनए? एमआरएनए। तो हमने ये बोला कि डीएनए की इंफॉर्मेशन किसमें कन्वर्ट हुई? एमआरएनए में। उस एमआरएनए पर अटैच होकर जो प्रोटीन बना रहे हैं उनका नाम राइबोसोम है। तो राइबोसोम समहाउ किसमें इन्वॉल्व है? Involve in protein synthesis, involve in protein synthesis. अगर उसका साइज देखोगे बहुत छोटा होता है बेटा, साइज नैनोमीटर में होता है। एनसीईआरटी ने लिखा भी है 15 से 20 नैनोमीटर साइज लिखा है, बहुत छोटी ऑर्गेनल होती है। ये वो ऑर्गेनल है जिसकी मेम्ब्रेन नहीं है, तो ये वो ऑर्गेनल है विदाउट मेम्ब्रेन है। तो ये बात दोनों में कॉमन है, प्रोकैरियोट और यूकैरियोट में, पर इस राइबोसोम की टाइप अलग-अलग होती है। हम जैसे क्या करते हैं ना, हम वेट लिख देते हैं 60 ग्राम, 40 ग्राम, ऐसे करके राइबोसोम की जो टाइप होती है प्रोकैरियोट में, प्रोकैरियोट में यूनिट होती है, उसको डिस्कस करेंगे, और एक यूकैरियोट में अलग-अलग होती है। प्रोकैरियोट के साइटोप्लाज्म में वो सेवेंटी एस टाइप का होता है और यूकैरियोट में होता है वो एटी एस टाइप। तो आपने ये सीखना है, एक ऑर्गेनल है जो किस क्या बना रही है? प्रोटीन। किस पे बना रही है? एमआरएनए पर। वो प्रोटीन प्रोकैरियोट, सॉरी, वो ऑर्गेनल प्रोकैरियोट और यूकैरियोट में अलग-अलग टाइप की होती है। राइबोसोम क्या होता है बेटा, ध्यान से सुनो। प्रोकैरियोट में वो राइबोसोम क्या करता है, ध्यान से देखेंगे। प्रोकैरियोट में वो जो राइबोसोम होता है वो एक सिंगल एमआरएनए पर लगकर ऐसे सिंगल एमआरएनए पर, ये एमआरएनए बेटा, एमआरएनए मतलब इसमें मैसेज है प्रोटीन बनाने के लिए, इसमें मेरे पास राइबोसोम ऐसे अटैच हो जाते हैं खूब सारे, और फिर उसमें से क्या बन रही होती है, ऐसे मेरे पास प्रोटीन बन रही है। क्या बन रही है? प्रोटीन बन रही है। दिस इज प्रोटीन, है ना, ये प्रोटीन बन रही है ऐसे, ठीक है। ये राइबोसोम है, राइबोसोम है बेटा, इसकी सब यूनिट होती है, सब यूनिट मतलब पार्ट होता है, लार्ज सब यूनिट होती है और ऐसे स्मॉल सब यूनिट होती है।
ठीक है, दोनों को मिला के हम एक नाम देते हैं सेवेंटी एस। ठीक, तो आपने ये समझना है, जब बहुत सारे राइबोसोम एक सिंगल एमआरएनए पर लगकर प्रोटीन बना रहे हो तो उसे हम क्या नाम देते हैं? पॉलीसोम्स नाम देते हैं। Now what is polysomes? Polysomes are polyribosome. Polysomes are polyribosomes. समझ रहे हो? पॉलीसोम्स क्या है? पॉलीराइबोसोम्स है। क्लियर हो गई बात? पॉलीसोम्स पॉलीराइबोसोम्स है, दिमाग में बैठाओ। मतलब बहुत सारे राइबोसोम, ठीक है, when many when large number of ribosome get attach on single mRNA, mRNA, उसको हमने क्या बोल दिया? पॉलीराइबोसोम बोल दिया। यहां तक समझ आ गई? अब जरा आगे देखो बेटा, लास्ट स्ट्रक्चर देखो मैंने क्या बताया था, ध्यान से सुनना बच्चे, बहुत इंपॉर्टेंट है ये, और ये बच्चों को कंफ्यूज भी करता है। इंक्लूजन बॉडी है क्या, ध्यान से समझना, ध्यान से समझना। हम एक टॉपिक देख रहे हैं इंक्लूजन बॉडी, जो लास्ट स्ट्रक्चर है इसका सेल के अंदर, इंक्लूजन बॉडी। हम क्रोमेटोफोर भी पढ़ेंगे, पर वो बड़ा बताएंगे किसमें हम लोग, अ, उसमें जो सेल आपका क्या है, एक चीज देख लेते हैं। देखिए दिस इज, अ, एक मिनट, ये देखिए, ये हमारे पास बैक्टीरिया का सेल है, ये बैक्टीरिया का सेल है, इसमें मेरे पास ये, अ, सेल वॉल थी ऐसे, और यहाँ पर फिर मेरे पास ये प्लाज्मा मेम्ब्रेन थी। हमने, अ, बैक्टीरिया का डीएनए भी बोला था, ठीक है, यहाँ डीएनए है। हमने क्या पढ़ा, पढ़ा बेटा, कुछ इनसॉल्युबल स्ट्रक्चर्स होते हैं ऐसे, इन इनसॉल्युबल स्ट्रक्चर्स को इंक्लूजन बॉडी बोलते हैं। ध्यान से सुनना, मैं जो समझाऊंगा आपको, ध्यान सुनना। हमारे पास ये इंक्लूजन बॉडी है कि ये क्या है, एक्चुअल में क्या होता है, बैक्टीरिया में किसी चीज को स्टोर करने के लिए प्रॉपर ऐसा मेम्ब्रेन टाइप का नहीं होता कुछ, ठीक है, तो मेम्ब्रेन तो है नहीं, तो उनको विदाउट मेम्ब्रेन इनसॉल्युबल फॉर्म में साइटोप्लाज्म में स्टोर कर देते हैं। तो इंक्लूजन बॉडी क्या है, it is, it is insoluble, insoluble cytoplasmic structure, cytoplasm में है विदाउट मेम्ब्रेन। चेक करना, आ, इस साल 2020 में आपको क्वेश्चन मिल जाएगा ये विदाउट मेम्ब्रेन इंक्लूजन बॉडी पे, ये विदाउट मेम्ब्रेन होते हैं, ठीक है। अगर किसी चीज को विदाउट मेम्ब्रेन रखना है तो कम जगह ले, इसके लिए इनसॉल्युबल कर दो, सॉल्युबल होगा तो ज्यादा जगह लेगा, ठीक है, इनसॉल्युबल कर दो, ठीक है। अब ये कैसे होते हैं, डिपेंड करता है क्या स्टोर कर रहे हो। अगर ग्लाइकोजन स्टोर कर रहे हो तो उसका नाम है ग्लाइकोजन ग्रेन्यूल, ऐसे नाम रख देते हैं, ग्लाइकोजन ग्रेन्यूल मतलब ग्लाइकोजन स्टोर कर रहे हैं। ऐसे हम बेटा स्टार्च ग्रेन्यूल रख सकते हैं, ठीक है, स्टार्च ग्रेन्यूल रख सकते हैं, फॉस्फेट ग्रेन्यूल है ना, फॉस्फेट स्टोर कर सकते हैं, उसका स्टोरेज हो सकता है, सल्फर ग्रेन्यूल हो सकते हैं, और क्या हो सकता है? साइनोफाइसियन ग्रेन्यूल, ये अमीनो एसिड का स्टोरेज होता है, है ना, एक तरीके से अमीनो एसिड मतलब प्रोटीन का स्टोरेज है। इसके अलावा क्या होता है बेटा, एक खास तरह के वैक्यूल होते हैं, उसमें मेम्ब्रेन होती है, उन्हें हम कहते हैं गैस वैक्यूल। ध्यान से सुनना, मैं बता रहा हूं, गैस वैक्यूल किसमें होगा? साइनोबैक्टीरिया में। एक खास तरह के बैक्टीरिया आप लोग पढ़ोगे, फोटोसिंथेसिस में नाम भी था उनका, green sulphur bacteria, purple sulphur bacteria, ऐसे करके। इन बैक्टीरिया में हमारे पास है बेटा पर्पल सल्फर बैक्टीरिया। इन बैक्टीरिया में हमारे पास एक गैस वैक्यूल होते हैं, मतलब वैक्यूल जिसमें गैस स्टोर है। अब गैस को स्टोर करने के लिए तो मेम्ब्रेन चाहिए, हम यहां पर लिख रहे हैं विदाउट मेम्ब्रेन, तो मेम्ब्रेन कहां से आ गई? मेम्ब्रेन एक्चुअल में ये लिपिड बायलेयर नहीं होती, जो हमने लिपिड की बायलेयर पढ़ी ना, उसको छोड़ के कुछ प्रोटीन की बनी हो सकती है, तो हम मानते हैं उसे विदाउट मेम्ब्रेन। तो गैस वैक्यूल प्रोकैरियोटिक का फीचर है और कुछ स्पेसिफिक बैक्टीरिया मेंशन भी है। What are inclusion body? Cytoplasm में स्टोरेज स्ट्रक्चर। ठीक है, अब हमने बेटा यहां पर, अ, सेल को कंप्लीट कर लिया, प्रोकैरियोटिक सेल को, क्योंकि इसके बिना मैं आगे आपको समझाता चीजें समझ नहीं आती। ठीक है, तो ये सेल वाले चैप्टर में दोबारा से नहीं पढ़ेंगे, पर Monera में हमने सेल का स्ट्रक्चर कंप्लीट कर लिया। ठीक है, तो नेक्स्ट लेक्चर में हम लोग इसकी आगे डिटेल पढ़ेंगे, पर प्लीज मेक श्योर आप सेल यूनिट ऑफ लाइफ वाले से इसकी एनसीईआरटी बढ़िया रीड कर लो, इसलिए नोट्स बना लो, एनसीईआरटी रीड कर लो, ताकि आगे के लिए मेंटली प्रिपेयर हो जाओ। मैं पूछूंगा ये क्या है तो आपको आना चाहिए। ठीक, डन। नेक्स्ट क्लास में मिलते हैं, तब तक बेटा प्रॉपरली एनसीईआरटी पढ़िए, टाइम वेस्ट मत करिए, रिड्यूस स्क्रीन टाइम जितना पॉसिबल हो, बुक्स के साथ टाइम स्पेंड करिए। बेसिक्स आज भी वही हैं, लॉजिक आज भी वही है, किताबों के साथ समय देना आपको इम्प्रूव करा देगा।
पढ़ाई करते रहें। All the very best.